हाँ जी, गुड मॉर्निंग सर। आज रिवीजन सिक्योरिटी वैल्यूएशन टारगेट क्या रहेगा सर? आज कल परसों डे, डेली रिवीजन आएगा, आज और कल सर सिक्योरिटी वैल्यूएशन, यस, और बिजनेस वैल्यूएशन उसके बाद, मतलब इस वीक में दो चीज़ें कंप्लीट होगा, सिक्योरिटी वैल्यूएशन और बिजनेस वैल्यूएशन। ठीक है, एज पर टारगेट खत्म करेंगे, मतलब चार वीक था, चार वीक्स में खत्म हो जाएगा। तो सर आज पार्ट वन आएगा सिक्योरिटी वैल्यूएशन का, यस, पार्ट टू कल आएगा, पार्ट थ्री भी आएगा। क्यों सर? पार्ट थ्री इसलिए आएगा क्योंकि इसमें कुछ आपको यील्ड यील्ड कर्व समझाना है, यस, टर्म स्ट्रक्चर और रेशियो एनालिसिस को मैं अलग पार्ट में कर देता हूं क्योंकि रेशियो एनालिसिस हमारे इसमें है नहीं है, पर क्वेश्चन आए हुए हैं तो उसको यहाँ, ठीक है सर। तो सर इस वीक में हमारा सिक्योरिटी वैल्यूएशन और बिजनेस वैल्यूएशन खत्म हो जाएगा, यस, पूरी तरह विथ अमेंडमेंट, विथ अमेंडमेंट्स ये बोल रहा हूँ, ठीक है। हालांकि सिक्योरिटी वैल्यूएशन में कोई अमेंडमेंट नहीं है, बिजनेस वैल्यूएशन में अमेंडमेंट है, तो रिवीजन जो होगा वो ऐसा है कि जो तो होगा होगा, साथ में विथ अमेंडमेंट सारी चीजें। स्टार्ट करें, ओके, तो स्टार्ट करें हम लोग security valuation. Security valuation total 16 number का आता है, आ रहा है। इसमें इक्विटी और बॉन्ड दोनों हैं, इक्विटी भी है और बॉन्ड भी है, ठीक है। तो पहले नंबर पे हम पढ़ेंगे बॉन्ड वैल्यूएशन, जिसमें ज्यादा क्लासेस लगेगी, ज्यादा क्लासेस इसी में लगी थी हमारी, सॉरी। और इक्विटी वैल्यूएशन थोड़ी सी क्लास, ओके। और सर मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट कुछ भी नहीं है, दस मिनट में खत्म। रिवीजन में तो दस मिनट में खत्म, और वैसे क्लास में आधा घंटा में खत्म, तो पाँच दस मिनट में खत्म करेंगे। तो सर जो टाइम लगेगा वो किस में लगेगा, बॉन्ड वैल्यूएशन, ओके। तो सर आज जो पार्ट वन है वो पूरा बॉन्ड वैल्यूएशन पर के ऊपर होगा कि पूरा बॉन्ड बॉन्ड वैल्यूएशन के ऊपर नहीं होगा? कहाँ तक पढ़ेंगे सर? बॉन्ड के अंदर हम लोग जो यहां तक पढ़ लेंगे, ओके। ऑप्शन एम्बेडेड बॉन्ड्स कोशिश करेंगे यहां तक पढ़ने का, हालांकि हम जाएंगे ऑप्शनली कन्वर्टिबल बॉन्ड्स पे, और अगला जो पार्ट होगा वो बॉन्ड रिफंडिंग से स्टार्ट होगा और वो इक्विटी भी कवर हो जाएगा। ये वाला पार्ट मैंने आपको क्लास में नहीं करवाया था। यील्ड कर्व क्यों नहीं करवाया था सर? क्योंकि इसमें इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का नॉलेज चाहिए।
I R R M, क्योंकि मैं, अ, एक थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट दे दूँगा, एक टू मंथ दे दूँगा, कहूँगा एक साल बाद एक साल का रेट निकालिए, जो यहाँ नहीं कर पाओगे, जो आपको ज़्यादा अच्छे से कहाँ करना, इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट। तो सर पहले उसका रिवीजन करेंगे? नहीं, वो चैप्टर थोड़ा भी पढ़ा हुआ है तो अब मुझे इसमें दिक्कत नहीं होगी। It means इसका भी रिवीजन यही होगा, पार्ट थ्री में आएगा। पार्ट थ्री पहले आएगा, अ, बॉन्ड, ठीक है, फिर आएगा हमारा इक्विटी और फिर आएगा yield curve and ratio analysis. That's it, खत्म पूरा सिक्योरिटी वैल्यूएशन। ठीक है, तो सर आज का काम, आज का काम है मैं ऑप्शनली कन्वर्टिबल बॉन्ड्स तक खत्म करने की कोशिश करूँगा। ओके, तो सर बॉन्ड वैल्यूएशन में क्या पढ़ना है? सबसे पहले बॉन्ड वैल्यूएशन में हमें जो सबसे पहले पढ़ना है वो बॉन्ड का इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना सीखना है, वैल्यूएशन। और इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड क्या होता है सर? फ्यूचर में जो कैश फ्लो गया है उसका प्रेजेंट वैल्यू। सर इसमें रिवीजन करने में बिल्कुल समय नहीं लगेगा, क्यों? क्योंकि इसमें पूरा की पूरा काम प्रेजेंट वैल्यू वाला है और प्रेजेंट वैल्यू तो हम बचपन से करते आ रहे हैं। ठीक है सर, तो करना कुछ नहीं है, जो फ्यूचर में बॉन्ड का कैश फ्लो मिलेगा उसको डिस्काउंटिंग करना है रिक्वायर्ड यील्ड से। तो रिक्वायर्ड यील्ड का मतलब डिस्काउंटिंग रेट सिमिलर बॉन्ड का। सर इसको समझाओगे? हाँ जी। और एक बार आपने इंट्रिंसिक वैल्यू निकाल लिया तो आप इसको कंपेयर करते हैं एक्चुअल प्राइस से और डिसाइड करते हैं कि बॉन्ड खरीदना चाहिए कि नहीं। यस सर, अगर intrinsic value current market price ज्यादा है तो बॉन्ड ओवर प्राइस है भाई, इंट्रिंसिक वैल्यू कम है। ठीक है सर, ये तो हमको आता है, ओवर प्राइस है कि अंडर प्राइस है कि करेक्टली प्राइस। सर इसका नोट्स डिस्क्रिप्शन में है ना। सर टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स कितना होता है, ये टाइप आपके काम नहीं आएगा हंड्रेड परसेंट सर, और इतने टाइप के होते कि इससे ज़्यादा इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। हमने अपने चैप्टर में चार कैटेगरी के बॉन्ड्स रख लिया है ताकि क्वेश्चन बनाने में आसानी हो। सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन नहीं आ सकता, नहीं आ सकता, इस पे तो नहीं आएगा। मैंने अपने हिसाब से चार कैटेगरी बटा है। एक जीरो कूपन बॉन्ड्स, ठीक है सर, जेड सी भी पता है हमको। एक है परपेचुअल बॉन्ड्स, परपेचुअल मतलब इंटरेस्ट ही मिलेगा, कभी रिडीम्ड नहीं होगा। एक कन्वेंशनल बॉन्ड्स जो बिल्कुल सिंपल बॉन्ड है, सिंपल सिंपल बॉन्ड क्या होता है सर, प्रॉपर इंटरेस्ट मिलता है हर साल में, हर छह महीने में, और लास्ट में हमको पैसे वापस मिल जाते हैं। और एक होता है नॉन कन्वेंशनल बॉन्ड्स। ये क्या होता है सर नॉन कन्वेंशनल? ये भाई सब अजीब टाइप के बॉन्ड्स होते हैं, कभी इंटरेस्ट का रेट ज़्यादा होता है, कभी इंटरेस्ट का रेट कम होता है, दो साल फोर्टीन दे देंगे, उसके दो साल बाद टेन दे देंगे, इस टाइप का बॉन्ड होता है। ओके सर, तो सर ये याद रखना पड़ेगा कि कितने टाइप के, बिल्कुल याद नहीं रखना पड़ेगा, क्वेश्चन देखना है, बनाना। देखो भाई ऐसा है कि पांच हजार रुपए फेस वैल्यू, एग्जांपल से स्टार्ट करो, example number one, face value है पांच हजार, लाइफ है पांच साल, मार्केट प्राइस है twenty two hundred, no coupon payment, coupon नहीं है, कूपन नहीं है, बीच में कुछ नहीं मिलेगा, सीधा लास्ट में मिलेगा। सर इसी का नाम तो जीरो कूपन बॉन्ड्स है, यस। और डिस्काउंटिंग जो करना वो कितने परसेंट से करना, फिफ्टीन परसेंट। तो सर क्या करना, पांच हजार को फिफ्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर दीजिए, बात खत्म। और वो मैंने, क्योंकि बीच में कुछ नहीं मिल रहा है, तो जो मुझे पांच हजार मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू टू फोर एट सिक्स, मैं मैक्सिमम टू फोर एट सिक्स दे सकता हूं, जबकि प्राइस कितना चल रहा है सर, बाईस सौ रुपए चल रहा है, बाईस सौ मैक्सिमम में कितना दे सकता हूँ, टू फोर एट सिक्स। प्राइस चल रहा है ट्वेंटी टू हंड्रेड, सर ये अंडर प्राइस है, सस्ता है सर, सस्ता, yes bond is under price. और अंडर प्राइस है तो क्या हमें खरीद लेना चाहिए? यस, ओके सर, मजा आया। ये सबसे सिंपल चैप्टर अगर देखा जाए, कन्वेक्सिटी को छोड़ दिया जाए तो कन्वेक्सिटी में है थोड़ा सा, कन्वेक्सिटी हो गया, ड्यूरेशन हो गया और इम्यूनाइजेशन हो गया, ये छोड़ दिया जाए तो ओके सर। अब यहाँ सर एक हजार रुपए फेस वैल्यू है, ट्वेल्व परसेंट पर एनम कूपन दिया, मतलब इंटरेस्ट हर साल एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ बीस मिलेगा, कितने साल तक, पांच साल तक। और लास्ट में सर दस परसेंट प्रीमियम पर, मतलब लास्ट, लास्ट में सर ग्यारह सौ रुपये मिलेगा। यस, यहाँ ग्यारह सौ रुपये लिखना चाहिए था, गलती से मैं एक हजार लिख दिया तो बच्चों ने मेरी जान ले लिया था। सर गलती की है आपने, गलती हो गई। और पंद्रह परसेंट से डिस्काउंटिंग करना, तो सर आंसर ये गलत है। ग्यारह सौ into point four nine seven M plus एक सौ बीस into three point three five two M plus M R C. ये लो भाई, मैंने अपनी गलती सुधार दिया, nine four eight point nine four, ये करेक्ट आंसर। ठीक है सर, बच्चों वाला काम। इस पे मैं बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट करवाऊंगा नहीं, कॉन्सेप्ट है नहीं है इस पे, क्या कॉन्सेप्ट। हाँ सर, अगर सर दस परसेंट है और सेमी एनुअली दिया तो यहाँ जो सेमी एनुअली मतलब सौ रुपया, सौ रुपए का बॉन्ड है, दस परसेंट मतलब पाँच रुपए, तो सर ये पाँच रुपए पाँच रुपए दस बार मिलेगा, दस बार मिलेगा, तो मैंने दस, दस साल लिखा है। बस एक बात याद रख लेना, डिस्काउंटिंग रेट आठ परसेंट है तो इसको भी कंपाउंडेड सेमी एनुअली करके करना, ठीक है, ओके सर। मतलब सर इसको भी आधा कर देंगे, आधा कर देंगे, बस इतना याद रखना। मतलब सर अगर हमने इंटरेस्ट छह महीने का लिया है तो रेट भी हम छह महीने का लेंगे, बाकी कुछ नहीं है, क्वेश्चन हो जाएगा। मैं प्लीज इस पे ज्यादा टाइम नहीं दूंगा।
अब ये वाला बॉन्ड देखना सर, एक हजार का है, ओके, पाँच साल है, यस, लिखा हुआ एक से तीन साल तक दस परसेंट मिलेगा, एक दो तीन, ten percent, ten percent, ten percent, मतलब एक हजार का दस परसेंट सर सौ रुपए, और फिर बारह परसेंट मिलेगा तो लग रहा है एक सौ बीस, लेकिन रुको इसमें और भी लिखा कि रिडीम्ड होगा एट पार, लिखा थर्ड ईयर में फाइव हंड्रेड वापस मिल जाएगा, तो अगले जो है यहाँ, यहाँ पाँच सौ का बारह परसेंट इंटरेस्ट निकलेगा। याद है यहाँ गलती किया था आपने, डिस्काउंटिंग आपको कितने परसेंट से करना, फिफ्टीन परसेंट से। तो देखो सौ सौ और थर्ड ईयर के एंड में सौ तो मिलेगा ही, साथ में पाँच सौ भी तो मिलेगा, तो टोटल मिल, मिल, कितना मिल गया सिक्स हंड्रेड। और फिर सिक्सटी और फाइव सिक्सटी किसका, फाइव हंड्रेड का। फैक्टर लेना आपको आता है, टेबल से भी बना लेना, इंस्टीट्यूट दोनों तरीके से करता है, टेबल से भी करता है और इंस्टीट्यूट नॉर्मल एक लाइन में भी करता है, आपको जैसे करना। ओके सर, परपेचुअल बॉन्ड कुछ है नहीं है, एक हजार का ट्वेल्व परसेंट हो गया एक सौ बीस, एक सौ बीस कब तक मिलेगा, परपेचुअल डिस्काउंटिंग रेट टेन परसेंट, तो डिवाइडेड बाय सर टेन परसेंट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। वाह मजा आ गया सर। आईसीएआई ने AFM के मॉड्यूल में सिक्योरिटी वैल्यूएशन में करीब करीब थर्टी वन क्वेश्चन ले रखे, सिर्फ थर्टी वन, बहुत कम। नो, कोई कन्वेक्सिटी का क्वेश्चन नहीं है, कोई इम्यूनाइजेशन का क्वेश्चन नहीं है, बॉन्ड रिफंडिंग का एक ही क्वेश्चन है। चलो खैर क्या बोलना, अगर किसी का दिल कर रहा है कि नहीं सिर्फ AFM का मॉड्यूल करना है तो कर लो फिर, बहुत कम क्वेश्चन है भाई। अगर उससे करवाना होता ना तो यार चार क्लास में सिक्योरिटी वैल्यूएशन खत्म, बिल्कुल ही सिंपल। क्वेश्चन नंबर वन, अब ध्यान से देखना है सर, ये जो है ये अक्वा लिमिटेड जो है इश्यू करना चाहते हैं डिबेंचर, यस, फेस वैल्यू है सौ, दस साल तक, ठीक है। बोले पहले चार साल तक हम नौ रुपए कूपन देंगे, ओके सर, उसके बाद हम दस रुपए कूपन देंगे, बिल्कुल सही सर, उसके बाद फिर हम फोर्टीन रुपीज कूपन देंगे, और लास्ट में कितना देगो, देंगे भाई आप, तो बोले हम discount current market rate on a similar debenture fifteen percent per annum. अगर आप बॉन्ड्स खरीदना चाहते हो और आपको मेरी कंपनी में मैं इतना दूँगा तो इसको डिस्काउंटिंग किससे करोगे, आप हो बॉन्ड होल्डर, तो आप कहोगे यार मार्केट में क्या रेट चल रहा है, अगर हम कहीं और पैसे लगाए तो कितना मिलेगा, फिफ्टीन, तो चलो आपके पास लगाते हैं तो हम फिफ्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग करेंगे अगर आप बॉन्ड खरीदना चाहते हो और अगर आप इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना चाहते हो तो। लेकिन इस क्वेश्चन में ना यहां लिखा था कि कंपनी जो है वो इस तरह से प्राइस प्रपोज करेंगे, इश्यू प्राइस, ताकि आपकी कमाई सोलह परसेंट हो जाए, सिक्सटीन परसेंट हो जाए।
सवाल है 15% से डिस्काउंटिंग करना है कि 16 से, वो आपके एंगल से। अगर इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना है, आप निकालना चाहते हैं कि हम मैक्सिमम कितना दे सकते हैं, तो 100% 15% से डिस्काउंट। लेकिन इश्यू प्राइस निकालना है तो आपको किससे डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा, 16% से, कंपनी के एंगल से। मांग क्या रहा है, मांग रहा है इश्यू प्राइस, बस ये बात ध्यान रखना, इश्यू प्राइस मांग। और बॉन्ड जो है वो प्रीमियम पर रिडीम्ड होगा, 5% हो जाएगा। सर 9 रुपए, 10 रुपए, 14 रुपए, 105 रुपए, ठीक है सर, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। बस याद रखना कि फैक्टर अच्छे से लिखना, 1 टू 4 का फैक्टर, 5 टू 8 का, 9 टू 10 का और टेंथ ईयर। तो इसमें याद रखने वाली क्या बात है सर, इसमें याद रखने वाली ये बात है कि हमसे इंट्रिंसिक वैल्यू मांग रहा है कि इश्यू प्राइस मांग। अगर इश्यू प्राइस मांग रहा है तो वो दिया रहेगा, उस हिसाब से काम। सर ये एलडीआर में डाले कि नहीं भाई नहीं, ऐसे क्वेश्चन एलडीआर में नहीं डाले। ये रिपीट क्वेश्चन है सर, कट कर दे क्या, कट कर दीजिए। ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, इसमें कंफ्यूजन हुआ था मुझे, नहीं ये वाले क्वेश्चन में तो नहीं हुआ था, ये तो सिंपल क्वेश्चन है। एक बार देख लें। The nominal value of 10% issued by company is rupees hundred. 100 रुपए का बॉन्ड है, 10% लिखा मतलब 10 रुपए कूपन हो गया sir. The bonds are redeemable at rupees 110, ठीक है, कब, 5 साल लाइफ है। बोल रहे डिस्काउंटिंग रेट 5% हो तो वैल्यू क्या होगा, 5.1% हो, 10% हो, 10.1% हो। मतलब सर अलग अलग रेट लेने से, से प्राइस निकालने के लिए बोल रहा है। हाँ 5% पे, और आगे कुछ दिया है क्या, बाकी कुछ नहीं है। बस ये आपको इस क्वेश्चन समझाना क्या चाह रहा था, वो ये समझाना चाह रहा था कि सर यहाँ जो बॉन्ड की वैल्यू आएगी 5% से, जब आप रेट ज्यादा लोगे तो बॉन्ड का प्राइस धीरे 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 कम होते जाएगा। क्या ये आईसीएआई का क्वेश्चन है? हाँ जी, टी वाई के 19 पेज नंबर 5.3। इंपॉर्टेंट ये है, रेट ज्यादा ने लेने से इंट्रिंसिक वैल्यू कम आएगा, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। हालाँकि ये आपने, अ, कहाँ पढ़ रखा है सर, हमने कैपिटल बजटिंग में आईआरआर करके था, उसमें भी पढ़ रखा था। क्वेश्चन नंबर 4 अच्छा क्वेश्चन है वैसे तो, पर पढ़े एक बार। Company proposes to sell 10 year debentures of rupees 10,000 each. ठीक है सर, बनाया होगा क्या?
सर दस हजार रुपए का डिबेंचर है, यस, और रिपे कर रहे हैं one thousand at the end of every year. Problem क्या है, दस हजार रुपया का बॉन्ड है, डिबेंचर है, और कंपनी आपसे बोल रही है हर साल के एंड में हम आपको एक एक हजार रुपए वापस करेंगे। तो पहले साल इंटरेस्ट टेन थाउजेंड पे लगेगा, फिर नाइन थाउजेंड पे लगेगा और फिर, अ, एट थाउजेंड पे लगेगा, इस तरह से। और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, फिफ्टीन परसेंट, और डिस्काउंटिंग किससे करना है, एटीन परसेंट। देखो ध्यान से, इंटरेस्ट पहले साल दस हजार का पंद्रह परसेंट, फिर नौ हजार का पंद्रह परसेंट, फिर आठ हजार का पंद्रह परसेंट और एक एक हजार रुपए तो वापस हो रहा, करना कुछ नहीं है, इसको और इसको ऐड कर देना, इसको डिस्काउंटिंग करना और आंसर निकालने का। आंसर आ गया nine zero seven nine, simple. Sir ये भी एलडीआर में डालेंगे कि बिल्कुल नहीं डालूँगा, मुझे जो लगेगा मैं वो एलडीआर में डाल दूँगा, जहाँ लगेगा जबरदस्ती ऐसे क्वेश्चन को क्या एलडीआर। क्वेश्चन नंबर फाइव लिखा है जॉन को उसके अंकल के डेथ पे कुछ प्रॉपर्टी मिली, ठीक है सर, एक तो बॉन्ड ए मिला, एक हजार है दस, तो सर मतलब दस हजार रुपए फेस वैल्यू के बॉन्ड ए मिले। डिस्काउंटिंग करना है, नहीं कूपन है नौ परसेंट, तो दस हजार का नौ परसेंट, तो दस हजार का नौ परसेंट तो नाइन हंड्रेड, तो सर नाइन हंड्रेड उसको कूपन मिलेगा हर साल, कितने साल तक, तीन साल तक। डिस्काउंटिंग बारह परसेंट से करना है और लास्ट में रिडेम्पशन के विषय में कुछ ना बोला जाए तो टेन थाउजेंड ही ले लेंगे बस। तो सर इनका प्राइस निकालना है, यस, प्रेफरेंस शेयर का भी प्राइस निकाल लेंगे, यहाँ कुछ ईयर नहीं लिखा है तो मतलब परपेचुअल, ठीक है सर, तो वही मैंने काम किया है। पहले मैंने बॉन्ड ए का निकाला प्राइस, ठीक है सर, फिर बॉन्ड बी का, बॉन्ड सी का, और यहाँ बस इतना है कि यहाँ मैंने परपेचुअल लिया है क्योंकि ईयर नहीं लिया, तो वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो आ गया three six to four nine. तो क्वेश्चन अच्छा था कि यस, पर sir LD, uh, last day revision लायक क्वेश्चन था कि बिल्कुल नहीं। ओके सर, तो सर इसका मतलब बॉन्ड वैल्यूएशन में बॉन्ड प्राइसिंग का आपने एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं लिखा जो लास्ट डे रिवीजन करना नहीं। बॉन्ड यील्ड के साथ और आएगा बॉन्ड प्राइस, तब बात करेंगे। सर बॉन्ड यील्ड क्या होता है ये समझाओ। कुछ नहीं होता भाई, राम है, उन्होंने बॉन्ड्स में पैसा लगाया है और जो पैसा लगाया कहीं और दूसरी कंपनी में लगाता तो उसको फोर्टीन परसेंट की कमाई होती, परसेंटेज की कमाई होती।
जबकि रिलायंस में लगाने से इन्होंने अनुमान लगाया है कि यहाँ हमें 15 परसेंटेज की कमाई, हम यहाँ परसेंटेज निकाल रहे हैं। सर ये आईआरआर जैसा है कि हाँ जी ये आईआरआर में था, हमें चाहिए कितना था राम को 14 परसेंट, मिल कितना रहा 15। क्या बॉन्ड में पैसा लगा देना चाहिए? यस, ये है यील्ड, ये है यील्ड, यही मुझे निकालना सिखाना है, ठीक। और फिर मैंने लिखा कि डिसीजन कैसे लोगे, डिसीजन क्या लें, ये ज्यादा है तो इन्वेस्ट करेंगे, ये कम है तो इन्वेस्ट नहीं करेंगे बॉन्ड में, बात खत्म। Example number six, example number six. तो भाई तीन टाइप के बॉन्ड है, जेड सी बी है, कन्वेंशनल, इससे मतलब नहीं, प्लीज ऐसा नाम मत लिखो, हमें नाम से ना ऐसा लगता है क्या क्या याद रखेंगे। तो बोले सर एक बॉन्ड है जिसका फेस वैल्यू है सौ पाँच पाँच हजार, जो कि पाँच साल, अ, में मैच्योरिटी होगा और ट्वेंटी एट हंड्रेड अभी लगाना है। तो अगर मैं कहूँ होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल सकते हो कि हाँ सर होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल सकते हो। यार पाँच अट्ठाईस सौ ट्वेंटी एट हंड्रेड अभी हम लगा रहे हैं और पाँच हजार मिलेगा, तो ये आ गया सर ये होल्डिंग पीरियड रिटर्न कितने साल का, पाँच साल का, और डिवाइडेड बाय पाँच करेंगे तो सर ये एनुअल रिटर्न आ जाएगा। ऐसा हमने कहाँ पढ़ा था, म्यूचुअल फंड पर यील्ड ऐसे नहीं निकालते। सर आपने क्या बात करी, इफेक्टिव यील्ड याद करो आप ऐसे ही निकालते थे। भाई साहब म्यूचुअल फंड वालों ने गलती किया, वो ऐसे ही निकालते, हम ऐसे नहीं निकालते, हम हमेशा कंपाउंड, ये कंपाउंडिंग नहीं हो रहा, ये सिंपल इंटरेस्ट निकाला जा रहा, हम कंपाउंडिंग करेंगे। ओके, म्यूचुअल फंड में यील्ड ऐसे ही निकाला जाता है, इफेक्टिव यील्ड, हालाँकि वो गलत होगा उससे मुझे मतलब नहीं। ओके, तो सर कैसे निकालते यील्ड? यील्ड ऐसे निकालते, बिल्कुल ध्यान से समझना। सर अट्ठाईस सौ रुपया आज लगा रहे हो पाँच साल के लिए, पाँच साल बाद पाँच हजार मिलेगा। तो सर ये वन प्लस आर इधर कर दे कि यस, अगर इसको ध्यान से देखो मैंने कहा था ये है मेरा पैसा present value of cash outflow और ये है present value of cash inflow. हाँ बोलो ना यार, हाँ। तो मैंने एक शब्द बोला था कि यील्ड क्या है, यील्ड कुछ नहीं है, एक ऐसा रेट है जिसपे प्रेजेंट इक्वेट कर रहे हैं हम, किसको इक्वेट कर रहा है, प्रेजेंट वैल्यू को, कैश आउटफ्लो को इक्वेट कर रहा है present value of cash inflow से। बड़ी अजीब सी बात है, फाइनल में आके बच्चे पूछते हैं कि सर आईआरआर एक ऐसा रेट होता है जिसपे प्रेजेंट ये दोनों इक्वल इक्वल हो जाता है, ऐसा क्यों होता होगा भाई, ये इक्वल होता होगा कैसा क्यों होता होगा, ये तो दिख रहा है आपको। ओके खैर सर यहाँ मैं कॉन्सेप्ट समझा नहीं रहा हूँ, ना तो कॉन्सेप्ट समझाने आए हैं, बात करें यस। तो सर वन प्लस पावर ये किया आंसर निकाला, ये डर्टी पावर लगाया तो कितना आ गया twelve point three zero percentage. ठीक है सर।
दूसरा तरीका है ट्रायल एंड एरर मेथड, ये, ये ही मेथड यूज कर सकते हो इसमें। YTM is a discounting rate at which present value of cash outflow is, तो हम सबसे पहले 10% डिस्काउंटिंग रेट ले रहे हैं, 5000 को डिस्काउंट किया तो 3105 आया, जबकि आना चाहिए कितना सर, आना चाहिए 2800। तो अब इसके बड़ा वाला रेट लेंगे, जितना रेट ज्यादा लोगे बॉन्ड का प्राइस गिरेगा। ये प्राइस निकालने की कोशिश कर रहे हैं, प्राइस, ओके, यील्ड इंक्रीज होगा तो वैल्यू ऑफ बॉन्ड गिरेगा। और फिर हमने कितना ले लिया, अगला रेट 15% ले लिया सर, तो उसके हिसाब से आ गया 2486। और ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको इंटरपोलेशन करना नहीं आता, आप फॉर्मूले से करो चाहे कुछ से करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आंसर आ गया 12.46%। हालाँकि सर एक्यूरेट तो ये है ना 12.30%, हाँ जी एक्यूरेट तो ये है, आप ऐसे भी कर सकते, आप ऐसे भी कर सकते। तो सर एग्जाम में कैसे करेंगे, क्या जीरो कूपन बॉन्ड्स है? हाँ, तो आप ये लगाने के अपेक्षा पैसे भी कर सकते हो, डर्टी पावर से कर लीजिए, बात खत्म। ठीक है, इस पे मैं बात नहीं करूँगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ मैं बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट में नहीं जाऊँगा, क्योंकि अगर आप पिछले बार का मेरा सिक्योरिटी वैल्यूएशन का रिवीजन देखोगे तो 9 घंटे का है, जब मैं भूल जाता हूँ कि मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूँ। मैं, मुझे ये याद रहता कि मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ वापस, मैं ज-, मैं ये समझ के रिवीजन करवा रहा था आपको कुछ नहीं आता, गलत बात है। ऐसे में तो मेरा 12-12 घंटे का सिक्योरिटी वैल्यूएशन का रिवीजन चला जाएगा, खेल खत्म, फिर काहे का रिवीजन, वो तो क्लास ही हो गई। तो भाई जिनको ऐसा लग रहा नहीं सर हमको डूब के पढ़ना है, अगर आपको डूब के पढ़ना है तो आप क्लास ले लो, सॉरी आप, अ, रिवीजन वीडियो देख लीजिए लास्ट ईयर का, एक ही है बस, इसमें थोड़े से एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, और यहाँ मैं ऐसा डीप में नहीं पढ़ा रहा हूँ। ठीक है सर, बात खत्म। अगर ये रिक्वायर्ड यील्ड 11% है तो क्या बॉन्ड्स खरीदना चाहिए? ऐसा कहाँ लिखा रिक्वायर्ड यील्ड? ऐसा लिखा नहीं, वो तो मैंने क्वेश्चन में लिख दिया था डिसीजन लेने के लिए। अगर रिक्वायर्ड यील्ड 11% है तो बॉन्ड खरीदना चाहिए कि नहीं, तो मैंने कहा था कि ऑन the basis of ये काम हो गया था सिर्फ। If required yield is 11% whether bond should be purchased और नॉट, और हमारा वाईटीएम कितना आया, यील्ड कितना आया 12.46, तो पक्का खरीद लेना चाहिए। Okay sir, bond B, bond B क्या था यार sir? Bond B, bond B, bond, sir ये था बॉन्ड बी, इसमें आप 1000 रुपया लगा रहे थे, 12% कूपन आ रहा था, 120, 120, 120 कितने साल तक, 10 साल तक। और 10 साल बाद आपको, 10 साल बाद आपको एक, आ, 1000 आज नहीं लगा रहे थे, आज लगा रहे थे, ये करंट मार्क आज लगा रहे हैं 920, 920 लगा रहा है और हर साल आएगा सर 120, 120, 120, 120, 120, कितने साल तक? 10 साल तक, और 10 साल बाद 1000 मिलेगा। क्या इसमें सर, अ, जो हमारा डर्टी पावर मैथ वाला मेथड है वो लग सकता है कि नहीं लग सकता? ओके, तो सर फिर क्या करना पड़ेगा? फिर इन-, वही ट्रायल एंड एरर मेथड या हिट एंड ट्रायल मेथड या इंटरपोलेशन मेथड, जो बोलना बोलो। सबसे पहले मैंने डिस्काउंटिंग रेट लिया 10% से, 120 मिलेगा 10 साल तक और 1000 मिलेगा। मैं कोशिश कर रहा हूँ क्या निकालने की सर, 920 रुपए करंट मार्केट प्राइस आ जाए, एक ऐसा रेट जिससे मैं डिस्काउंटिंग करूँ तो मेरा करंट मार्केट प्राइस आ जाए। वही तो, वही तो, वही तो, वही तो यील्ड है सर। यील्ड होता है सर, देखो रिक्वायर्ड यील्ड, जो मार्केट में यील्ड चल रहा है, अगर सर उससे मैं डिस्काउंटिंग करूँ तो वो क्या आता है? इंट्रिंसिक वैल्यू बॉन्ड। बड़े बच्चे बड़े कंफ्यूजन है सर, अगर हम किस रेट से डिस्काउंटिंग करें तो क्या आता है? हे भगवान, मार्केट में जो रेट चल रहा है वो आपको चाहिए। अगर आप रिक्वायर्ड यील्ड से डिस्काउंटिंग करेंगे तो इंट्रिंसिक वैल्यू है, और आपके बॉन्ड का जो यील्ड है वही तो पता करना है, वो पता करना है, उससे आप डिस्काउंटिंग कर रहे हैं ताकि आपका करंट मार्केट प्राइस आ जाए। तो बात समझने की कोशिश करें, जिस बॉन्ड में आप, जिस बॉन्ड, उस पर्टिकुलर बॉन्ड में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं और उसके यील्ड से डिस्काउंटिंग करते हैं तो करंट मार्केट प्राइस आता है, वो जो कमा रहे हैं। खैर यहाँ कितना आया 1123, हमें लाना 920, रेट ज्यादा लेना पड़ेगा तो अगला रेट मैंने 15% लिया और 15% से रेट वाकई कम आ गया, इंटरपोलेशन किया तो आ गया 13.70%। ओके, इंस्टीट्यूट ने इसका और एक तरीका बताया, वो है फॉर्मूला मेथड। और फॉर्मूला मेथड मतलब, मतलब वही जो आप सीए इंटर में पढ़ते थे कि यार आप अप्रोक्सीमेट वाईटीएम निकाल लो ना, वो भी हम वाईटीएम मान लेंगे सर, मतलब ये एक्यूरेट नहीं अप्रोक्सीमेट। सर कैसे भाई, आप आज कितना लगा रहे हैं सर 920, और 10 साल बाद कितना आया 1000, और बीच में क्या मिल रहा है सर? बीच में मिल रहा है 120, 120 मिल रहा है, हाँ सॉरी 120, 120 हर साल मिलेगा, तो 120 हर साल मिलेगा, यस, और 920 लगा के 1000 ये भी तो कमाई हो रही है, तो उन दोनों का मैंने क्या ले लिया डिफरेंस, 920 आज लगाए 1000 लास्ट में मिलेगा, तो सर 80 रुपया मिल रहा, पर ये 80 रुपया क्या लास्ट में मिल रहा है? हाँ, या एक साल की कमाई है कि पूरे 10 साल की? पूरे 10 साल की, तो डिवाइडेड बाय 10 कर दिया। तो मैंने कहा यार 120 की भी कमाई है और साथ में इसकी भी कमाई है जो 10 साल में होगी, और एवरेज ले लिया opening plus closing divided by 2, answer आ गया 13.3। सर एग्जाम में कैसे करना है बस इतना बता।
एग्जाम में इंस्टीट्यूट ने दोनों तरह से कर रखा है, ऐसे भी किया हुआ है, ऐसे भी किया हुआ। और मैंने आप लोगों को एक ही बात बताया, अगर फैक्टर्स दिया है, क्वेश्चन दिया और क्वेश्चन के साथ फैक्टर्स दे रखा है, तो आपको हिट एंड ट्रायल से करना चाहिए। फिर बच्चों का कहना है सर अधिकतर क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने हिट एंड ट्रायल से किया, तो हम भी करेंगे, तो कर सकते हो। मैं मना कब किया, मेरा, मेरा काम है दोनों करवाना, मैंने दोनों करवा दिया। सर इसका नाम क्या है? अच्छा मालूम है जो पढ़ है इसका नाम क्या है? इसका नाम है यील्ड टू मैच्योरिटी, YTM। यार मैच्योरिटी तक आप कितना कमा रहे हो, इसलिए इसको YTM बोला जाता है। मैच्योरिटी तक आप कितना कमा रहे हो, yield to maturity. Okay sir. Sir bond C जो है वो क्या है? सर वो जो है वो परपेचुअल बॉन्ड है। तो परपेचुअल बॉन्ड का present value of cash inflow price कैसे निकलते? Sir interest divided by yield. क्या हमें करंट मार्केट प्राइस मालूम है? यस। मतलब सर प्राइस ले रहे हो, अगर आप प्राइस ले रहे हो तो फिर तो सीधी सी बात है। ओके, तो सर 12.5% ये आ गया प्राइस, बोलो हाँ, और यहाँ है 10, यही तो निकालना है हमें, किस रेट से डिस्काउंटिंग करें कि करंट मार्केट प्राइस आ जाए। यह सर सीधा नहीं बोल सकते क्या, लगा कितना रहे हो 80 रुपया, हर साल आएगा कितना 10 रुपये, तो बच्चा भी बता देगा। लगा रहे हो 80, हर साल आएगा 10, तो बताओ यील्ड कितना आ जाएगा 12.5%। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है यील्ड टू मैच्योरिटी। एक शब्द और आता है करंट यील्ड। हालाँकि इसका डिसीजन मेकिंग में कोई यूज नहीं है, पर काम आता है, इसलिए मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। करंट यील्ड क्या होता है? करंट यील्ड होता है, बोलते हैं भैया आप मैच्योरिटी तक कहाँ जा रहे हो, अभी कितना कमा रहे हो ये देखो ना यार, अभी पैसा लगाओगे यस, और अगले साल इंटरेस्ट मिलेगा, बस इतना ही सोचो, आप मैच्योरिटी तक मत जाइए, that's it. तो सर जीरो कूपन बॉन्ड में तो इंटरेस्ट मिलेगा ही नहीं, तो करंट यील्ड क्या हो जाएगा? जीरो। ओके, और बॉन्ड बी जो है 120 रुपया, 920 लगाकर कमा, 920 रुपया लगाए और 120 इंटरेस्ट का मिला अगले साल, तो मैच्योरिटी पे भी तो एक्स्ट्रा मिलेगा, बोले उसको इग्नोर कर दीजिए, इसको बोल रहा है वो करंट यील्ड। अच्छा, फिर मैंने एक शब्द लिखा है current market price and redeemable value are equal then current yield is equal to YTM। ये क्या शब्द है? ये क्या शब्द है? पढ़ो और सोचो, शायद समझ में आ जाएगा। और sir zero coupon, uh, sorry perpetual bond का करंट यील्ड क्या होगा? परपेचुअल बॉन्ड में तो रिडेम्पशन की बात ही नहीं है, ईयर की बात नहीं है, तो 10 रुपए तो ये 12.5% ही आएगा। सर मतलब परपेचुअल बॉन्ड में करंट यील्ड और वाईटीएम हमेशा इक्वल होगा? हाँ जी।
मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकता है तो प्लीज ध्यान से काम करना। जीरो कूपन बॉन्ड का करंट यील्ड क्या आएगा? सर जीरो कूपन बॉन्ड का करंट यील्ड जीरो ही आएगा, क्योंकि इंटरेस्ट तो है नहीं, कूपन ही नहीं है। ओके, और सर परपेचुअल बॉन्ड का करंट यील्ड, करंट यील्ड और वाई टी एम एक ही है क्योंकि मैच्योरिटी कुछ है ही नहीं उसकी। ओके, तो ये दो चीजें समझाया, वाई टी एम और करंट यील्ड। वाई टी एम के बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करें। यस, ओके, क्वेश्चन बनाए। अब जो क्वेश्चन बनेंगे तो दोनों चीजें होगी, बॉन्ड यील्ड भी होगा और बॉन्ड प्राइस भी होगा। डिसीजन लेने के लिए लिखा था, ठीक है, डिसीजन कैसे लेते हैं ये हमको समझ में आ गया था। Example number seven, sir question start कर रहे थे, अ, एक दो एग्जाम्पल और है जिसमें हमको बॉन्ड यील्ड निकालने का सीखेगा, ये अच्छा एग्जाम्पल है। सर फेस वैल्यू है सौ, कूपन है ग्यारह परसेंट, करंट मार्केट प्राइस है नब्बे रुपये, फाइव ईयर्स, रिडीमेबल वैल्यू एक सौ दस, इनकम टैक्स है, कैपिटल गेन टैक्स भी। सर ये कैपिटल गेन है क्या बेटे? कैपिटल गेन टैक्स है। और पोस्ट टैक्स वाई टी एम निकालना, और सिंपल सी बात है सर, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इससे आ सकता है। आपको जो निकालना है वो फॉर्मूले से ही निकालना, बस याद रखना कि टैक्स है पिक्चर में। तो sir I one minus tax ठीक है, लेकिन कैपिटल गेन पे भी तो टैक्स लगेगा। अच्छा सर, तो F minus P, F plus P ठीक है, ये तो सर फॉर्मूला समझ में आता है। अब सुनना ध्यान से, सुनोगे सुनोगे सुनोगे। ओके सर, कैसे किया जरा ये सुनना। Calculation of redeemable value net of tax सुनोगे मैंने कैसे किया। क्या मुझे एक साल पांच साल बाद कितना मिलेगा क्या मुझे पता है सर? एक सौ दस, और एक सौ दस मिलेगा। और आज मैंने कितना पैसा लगाया था? नाइन्टी रुपीस। कैसे पता? यहां लिखा हुआ है नाइन्टी रुपीस। ओके, तो सर कैपिटल गेन हो गया बीस रुपए का, और उस पे टेन परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, तो मतलब सर दो रुपए मिलेगा। हाँ जी, तो सर एक सौ दस मिल, सॉरी, दो रुपए टैक्स लगेगा कैपिटल गेन। तो सर सीधी सी बात यह है कि पांच साल बाद एक सौ दस रुपए आएगा, पर दो रुपए कैपिटल गेन टैक्स का चला जाएगा, तो नेट मेरा एक सौ आठ मुझे लास्ट में मिलना है। This is redeemable value. Sir F क्यों लिखा? आई सी ए I F लिखता है तो हमने एफ लिखा, आप आर भी लिख सकते। तो बस इतना याद रखना कि यहां जो आएगा वो एक सौ आठ लिखना है आपको। It means ये आपके लिए काम की चीज है। बाकी तो क्वेश्चन वैसे ही है। ठीक, आगे चले।
दूसरा और क्या हो सकता है सर, फॉर्मूले में सेमी एनुअली देते, तो सेमी एनुअली जैसे ही दिया, पाँच की जगह हम कितना लिख देंगे, दस, ठीक है। तो बस और कुछ नहीं है। यहाँ आई कितना आएगा सर, आई वैसे एक हज़ार का बारह परसेंट एक सौ बीस होता है, पर एक सौ बीस की जगह हम कितना लिख देंगे, सिक्सटी लिख देंगे, बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं। अब बात है कि फॉर्मूला लगाना है कि यार हमको फॉर्मूला नहीं लगाना है, तो वो डिपेंड करता है कि फैक्टर दिया है कि फैक्टर नहीं दिया है। वैसे तो, तो फॉर्मूला लगाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ये क्वेश्चन नंबर इलेवन है, बट हम लोगों ने ऑलरेडी क्या कर लिया है सर, हम लोगों ने ऑलरेडी एग्जाम्पल कर लिया है, तो इसे कट कर सकते हैं कि कट कर सकते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब हमारे क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स अच्छा क्वेश्चन है वैसे। Sir, based on the credit rating of bonds mister Z decided to apply the following discount. बोले डिस्काउंटिंग रेट क्या लेना है वो हम बता रहे हैं। बोले आप बॉन्ड कौन सा खरीदना चाहते हो, ट्रिपल ए रेटेड की डबल ए रेटेड की ए रेटेड। मैंने कहा बताओ ना यार क्या है। बोले देखो ये जो बॉन्ड है ट्रिपल ए रेटेड, ये सबसे अच्छा बॉन्ड्स है, ठीक है भाई। बोले तो इस पे जो डिस्काउंटिंग रेट रहेगा ना वो रहेगा three sixty four treasury bill rate. बोले जो रिस्क फ्री रेट रहेगा उसमें बस तीन परसेंट ऐड कर देना। क्यों? ये रिस्क प्रीमियम का ऐड करेंगे, स्प्रेड बोल रहे हैं हम लोग इसको, ठीक है, तीन परसेंट ऐड कर देंगे। बोले डबल ए रेटेड, बोले ये थोड़ा सा रिस्की है, तो बोले ये वाला जो रेट होगा ना इसमें दो परसेंट ऐड और कर देना, ठीक है भाई। मतलब सर रिस्क ज्यादा तो डिस्काउंटिंग रेट ज्यादा, आर ए डी आर, हाँ R A D R. Is considering to invest in double A rated bond में इन्वेस्ट करना चाहते हैं सर, इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है भाई। फेस वैल्यू है एक हजार और अभी कितने का बिक रहा है, one zero, this is current market price, current market price one zero two five point eight six. Life है सर पाँच साल, ठीक है। और डिस्काउंटिंग जो नहीं कूपन है सर पंद्रह परसेंट, मतलब सर एक हजार का पंद्रह परसेंट एक सौ पचास रुपये कूपन आ गए। Interest payable is due one year from today, ठीक है, एनुअली है और रिडीमेबल एट पार है, मतलब एक हजार का एक हजार सर ये आराम से काम हो जाएगा। और sir discounting rate T bill rate दे रखा नाइन, तो सर नाइन प्लस थ्री नौ और तीन बारह लेना चाहिए था, पर हम तो ये वाला बॉन्ड खरीद रहे हैं तो बारह प्लस दो, डिस्काउंटिंग किससे करेंगे सर, फोर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग। अगर हमें क्या निकालना है, इंट्रिंसिक वैल्यू, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने आपसे करंट यील्ड भी मांगा है, निकाल लेंगे। इसके अलावा उन्होंने वाई टी एम भी मांगा है। वाई टी एम दो तरीके से निकलते हैं, निकाल सकते हो आप, एक तो इंटरपोलेशन वाले से, एक फॉर्मूले से। मैं फॉर्मूले से ही निकालूंगा, मुझे ज़्यादा इजी पड़ता।
ओके, तो सर सब इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड शायद मैंने होमवर्क दे दिया था क्या? नहीं सर, अगले पेज में हो सकता है। ये निकला इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड, और इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड निकला 1034। कुछ स्पेशल तो था नहीं। 150 का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर और 1000 लास्ट में 14% से डिस्काउंटिंग किया, तो इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ बॉन्ड आया 1034। और बॉन्ड का एक्चुअल प्राइस क्या था सर? वो था 1025 पॉइंट कुछ था। तो सर बॉन्ड अंडर प्राइस है, yes it should be purchased. अच्छा, दूसरा क्या मांगा था उन्होंने सर? करंट यील्ड मांगा था। करंट यील्ड आसान है, interest divided by current market price. Current yield में तो सर 14.62%। करंट यील्ड में फिर से बोल रहा हूँ, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए बड़ा अच्छा चैप्टर है ये, एमसीक्यूज में पूछ सकता है करंट यील्ड वाईटीएम। सर प्लीज आप करवाओगे कि एमसीक्यूज? हाँ जी करवाऊंगा। Sir yield to maturity YTM एक काम वो डिस्काउंटिंग कर करके इंटरपोलेशन वाले से हिट एंड ट्रायल से भी कर सकते थे, मैंने सीधा काम कर दिया। बस यहाँ याद रखना कि ये माइनस में आएगा और आंसर आ रहा 14.30 परसेंटेज। ठीक है जी, हाँ बोलो। हाँ सर चलिए आगे। अच्छा question sir, question number 7 हमारी बुक का क्वेश्चन है कि हाँ जी T Y K twenty one page number 5.8 discussion करें। सर हमें निकालना है मार्केट प्राइस। ठीक है sir, market 10% government of इसका निकालना है, 10% government of India security currently quoted 110। Sir अभी का मार्केट प्राइस दिया है और बोले यील्ड। सर यील्ड का मतलब वाईटीएम ही होगा। Yield is expected to go up by 1%। बोले पहला जो यील्ड था सर कितना था सर? ये ten percent, ten percent yield नहीं है, 10% तो कूपन है। तो सर जो पहले यील्ड था वो 1% से बढ़ गया, यस। तो पहले यील्ड कितना था? इंस्टीट्यूट ने दो एजम्पशन ले रखा, क्या क्या? एक तो ये परपेचुअल है और दूसरा इसका फेस वैल्यू क्या है, 100। तो आपको पहले का यील्ड निकालना पड़ेगा परपेचुअल बॉन्ड का, परपेचुअल। तो 10% किसका निकालोगे? 100 रुपए का। तो 100 रुपए का 10% होता है सर 10 रुपए, ठीक है। और क्योंकि परपेचुअल बॉन्ड है तो सीधा वही वाईटीएम होगा। सर 10 रुपए लगाकर दस, एक सौ दस लगाकर 10 कमा रहा है तो यील्ड निकल जाएगा, यस। इधर निकाला है।
सौ रुपए पहला एज्यूम किया, दूसरा ये एज्यूम किया कि ये परपेचुअल बॉन्ड है, तो पहले वाई टी एम निकाल दिया। सर इसको हम करंट यील्ड नहीं बोल सकते कि बोल दो, क्या फर्क पड़ रहा है, क्योंकि परपेचुअल बॉन्ड में करंट यील्ड और वाई टी एम एक ही है, हालाँकि ये वाई टी एम ले रहा हूँ। तो सर हो गया नाइन पॉइंट जीरो नाइन। तो अभी यील्ड कितना है नाइन पॉइंट जीरो नाइन। फिर उनका कहना यील्ड एक परसेंट से बढ़ गया, यील्ड एक परसेंट से बढ़ गया, मतलब नाइन पॉइंट जीरो नाइन से ten point zero nine percent हो गया। तो बताइए बॉन्ड का प्राइस क्या होगा, नाइन्टी नाइन पॉइंट वन वन। क्या क्वेश्चन आ सकता है? आ सकता है। दूसरा बोले एक बॉन्ड है, ठीक है, साढ़े सात परसेंट कूपन है, फेस वैल्यू है दस हजार, पीरियड है दो साल, प्रेजेंट यील्ड दे रखा है six percent, interest payable half yearly. Sir interest कितना आएगा, दस हजार का सात point five percent divided by two, तो सर थ्री सेवेंटी फाइव आएगा इंटरेस्ट, थ्री सेवेंटी फाइव आएगा इंटरेस्ट। कितने बार, एक दो तीन चार। डिस्काउंटिंग छः परसेंट के साथ कुछ नहीं लिखा है सर, ये पर एनम ही होगा, तो डिस्काउंटिंग हम हाफ कर लिया करेंगे, थ्री परसेंट से डिस्काउंटिंग क्या होगा, तीन सौ पचहत्तर, three point seven, three percent चार बार, थ्री परसेंट चौथे साल का फैक्टर, तो आ गया दस हजार दो सौ चौहत्तर। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन, ओके, ये भी क्वेश्चन है टी वाई के ट्वेंटी। सर पिछला वाला जो क्वेश्चन है क्या एल डी आर हो सकता है? बिल्कुल सही बोल। वजह क्या है? वजह दो वजह। इस क्वेश्चन में मैं खुद परेशान हो गया था एल डी आर, ये मतलब मेरा एल डी आर। वजह क्या है सर? वजह दो है, एक तो ये चीज एजम्पशन, और दूसरा ये मुझे सिक्स परसेंट मुझे ऐसा लगा कि छः महीने का, ये बारह महीने का, छः महीने का थ्री परसेंट, ठीक है, एल डी आर। और सर ये क्वेश्चन भी, ये भी क्वेश्चन मैं एल डी आर में डाल रहा हूँ क्योंकि इसमें दोनों चीजें एक साथ आ गया, बॉन्ड प्राइस भी निकालने के लिए और यील्ड भी, तो चलो सीखने को मिलेगा। क्या हमारे बुक का क्वेश्चन है? Yes, T Y K twenty, page number five point three seven. एक बार पढ़िए क्वेश्चन को। सर कोई investor is considering the purchase of the following bonds, face value है सौ रुपए सर, कूपन है ग्यारह परसेंट, तो सौ रुपए का ग्यारह परसेंट कितना होता है, ग्यारह रुपए। मैच्योरिटी है तीन साल और एनुअली होगा। अगर हम ही वांट्स यील्ड थर्टीन परसेंट, हमें थर्टीन परसेंट चाहिए, तो बताइए कि वैल्यू क्या होगी। सर ये बॉन्ड यील्ड पूछा कि बॉन्ड यील्ड नहीं पूछ रहा है भाई, हमें चाहिए रिक्वायर्ड यील्ड दिया थर्टी। सर ये इंट्रिंसिक वैल्यू निकलेगा कि हाँ जी, थर्टीन परसेंट के हिसाब से इंट्रिंसिक वैल्यू निकलेगा, और फिर हम ये डिसाइड करेंगे कि हम कितना पे करें। तो पहला काम तो आसान होगा। सर ये आपने T Y L D R में डाल दिया, इसका सॉल्यूशन कहाँ है?
इसका सॉल्यूशन तो नहीं है मेरे पास, तो सर बना लेंगे क्या? बना लेना भाई, अच्छी बात है, ठीक है सर। और बॉन्ड अगर 97.60 के हिसाब से है तो बताइए वाईटीएम क्या होगा। मतलब ये सर, ये सर इस क्वेश्चन में दोनों ही चीजें पूछा जा रहा है। तो सर इसकी अपेक्षा वैसे ये बुक, अ, अ, सिर्फ इसका है AFM मॉड्यूल का है, इसलिए मैं आपको इसको एलडीआर में डाल दे रहा हूँ। पर इसकी अपेक्षा मालूम है कौन सा क्वेश्चन था एक जो मुझे, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन बनता है एलडीआर में। सर इसमें, इसमें तीनों ही चीजें मांगा है, इंट्रिंसिक वैल्यू भी मांगा है, इसमें वाईटीएम भी मांगा है, ये करंट यील्ड भी मांगा। तो क्वेश्चन नंबर 6 एलडीआर, ओके। और ये वाला क्वेश्चन तो मैंने पहले ही एलडीआर बोल दिया, जिसमें मैं खुद कंफ्यूज हो गया था। ओके सर, इसको एलडीआर से काट सकते हैं क्या? इसको नहीं, वो अगले वाले क्वेश्चन काट सकते हो भाई, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ठीक है। बाकी बुक का क्वेश्चन आप खुद कर लेना अगर दिक्कत हो तो। Question number 9, sir question number 9 में कुछ है नहीं है सर, कुछ काम का क्वेश्चन है, कुछ नहीं है भाई। सर इसको कट कर दीजिए, कट कर दीजिए, इसको पढ़ना भी नहीं है, ठीक, कुछ नहीं है, अलग अलग रेट दिया, बोले वैल्यू निकालो, टाइम पास, इतना टाइम है नहीं। सर क्वेश्चन नंबर 10 में कुछ खास बात है कि कोई भी खास बात नहीं है, तो क्या इसको भी कट कर सकते हैं? कर सकते हो बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 11 तो मैंने पहले ही कट करवा दिया। क्वेश्चन नंबर 12 ठीक क्वेश्चन है, मतलब यार इसमें, इसमें वाईटीएम ही मांगा है पर अलग-अलग तरह से मांगा है, तो अगर मेरा पर्सनल ओपिनियन है तो ये आपको एलडीआर में रख लेना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 12 ठीक है, ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, पढ़िए जी आगे। तो इसमें खास बात क्या बोले, एक है zero coupon bond, face value है 10, तो सर जेड सी भी फेस वैल्यू पर रिडीम्ड होता है, बिल्कुल सही। आज की डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च 2013, इसका मैच्योरिटी है थर्टी फर्स्ट मार्च 2023, मतलब सर 10 साल बाद। और कूपन भी नहीं दिया, कूपन का रेट तो हो गई नहीं और कूपन का डेट भी जरूरत नहीं है। मांग क्या रहा है, सबसे पहले जेड सी बी की बात करें सर, वो बोल रहा मान लो साढ़े सात परसेंट डिस्काउंटिंग रेट है, तो प्राइस बताइए थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार तेईस, प्राइस निकालना आराम से काम हो जाएगा क्या? यस, जेड सी बी दस हज़ार, साढ़े सात परसेंट से डिस्काउंट, दस साल के हिसाब से, तो प्राइस निकल गया 4852, सिंपल है सर, ये मजा आया। आगे बढ़े, दूसरा है सर ट्रेजरी बिल, एक आएगा मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट करके टॉपिक, इसी रिवीजन में आएगा, इस, इसमें तो नहीं, अगले वाले पार्ट में। तो ट्रेजरी बिल मतलब शॉर्ट टर्म के लिए, तीन सौ पैंसठ दिन से कम के लिए इश्यू होगा। तो सर ट्रेजरी बिल यहाँ 31 मार्च 2013 और रिडीम्ड हो रहा है 20 जून 2013। सर कितने दिनों बाद वो दिन का कैलकुलेट कर ली, और ये भी फेस वैल्यू पे रिडीम्ड होता है। तो सर इतना लगा रहा है, कितना लगा रहा है, प्राइस कहाँ दिया है, प्राइस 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 तो शायद अ-, अगले बॉन्ड में बोल रहा अगर हम 98,500 लगा रहे हैं तो क्या एनुअलाइज यील्ड निकाल सकते हो? यस, पहले आप होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकाल लीजिए। सर मतलब ये हुआ कि एक साल से कम का है, एक साल से ज्यादा के तो कंपाउंडिंग करना पड़ेगा। मेरी बात समझो, यहाँ बच्चों को बहुत दिक्कत है। अगर मैच्योरिटी पीरियड एक साल से ज्यादा का है तो आपको तो कंपाउंडिंग करना ही पड़ेगा, पर मैच्योरिटी पीरियड एक साल से कम का है तो प्यार से आप होल्डिंग पीरियड रिटर्न निकालिए और उसको एनुअलाइज कर दीजिए, यही आपका एनुअलाइज यील्ड, ठीक है। लेकिन एक साल से ज्यादा का पीरियड है भाई तो वैसे ही वाई टी एम निकालोगे जैसे हम निकाल रहे हैं। Sir trial and error method से यस सर, हम उससे करेंगे क्या, किससे, रेटी पावर से, वैसे भी कर लेना। Point number three, point number three, sir thirty first March को ten point seven one percent government of India bond है 2023, मतलब 2023 में रिडीम्ड होगा। कूपन कितना दिया, seven ten point seven one, और थर्टी फर्स्ट मार्च को कूपन मिलेगा, और 2023 मतलब 10 साल है तो 10 बार सौ सौ रुपये मिलेगा और लास्ट में रिडीम्ड हो जाएगा। ये तो क्वेश्चन सिंपल है यार। प्राइस पूछ रहा, प्राइस व्हाट प्राइस, 8% क्या चीज़ है sir? Bond having yield to maturity 8%, मतलब सर ये हमारा, और कूपन जो मिलेगा थर्टी फर्स्ट, कुछ नहीं है भाई, डिस्काउंटिंग करना, आंसर निकालना। Okay sir, point number three, ten point seven one मिलेगा 8% के हिसाब से 10 साल, लास्ट में ये आ गया, और लास्ट का भी करंट मार्केट प्राइस मेरे ख्याल से कर लोगे, ये क्वेश्चन हो जाएगा। Question number thirty one, thirteen, sorry thirteen, sir RTP नवंबर 2020 में, ठीक है। क्या स्पेशल है इस क्वेश्चन? इस क्वेश्चन में कुछ है नहीं है, बस एक जगह फंसे, एक तो ईयर में फंस गए बच्चे, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या है, बोल रहा है आज है 1 जनवरी 2019, राम परचेस कर रहा है एक बॉन्ड जो कि आउटस्टैंडिंग है, मतलब बहुत पहले इश्यू हुआ होगा, जिसका फेस वैल्यू 1000, ठीक है। इश्यू हुआ था 1 जनवरी 2017, क्या मतलब है कब इश्यू हुआ था, आज की डेट कौन सी है, 1 जनवरी 2019। सर जो न-, साढ़े नौ परसेंट कूपन है, ठीक है, और 20 इयर्स ओरिजिनल लाइफ है। क्या करना है हमको 20 इयर्स ओरिजिनल लाइफ से?
हमारा मैच्योर कब होगा सर? थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2027 को मैच्योर होगा। आज की डेट कौन सी है सर? 2019, 2027। तो इंटरेस्ट 19 का तो आएगा, 19 का तो आएगा, 19 दिसंबर, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 9 साल, 9 साल का फैक्टर दिया है बस। तो सर ये 6% और 8% क्यों दिया? अभी अभी सुनो, मांगा क्या मुझे नहीं मालूम, क्योंकि इनको ऐसा लग रहा है कि इंटरेस्ट गिरने वाला है तो उन्होंने बॉन्ड जो है वो बेचने, अभी बिक रहा है प्रीमियम पर 125.75 पर। सर 125.75 क्या है? ये प्रीमियम का अमाउंट है, प्रीमियम। और फेस वैल्यू कितना? 1000। तो सर बॉन्ड जो बिक रहा है वो अभी 1125.75 बिक। Determine the prevailing interest rate on a similar type of bond if it is held till the maturity which shall be at par. अब ये बात समझ में आ नहीं रही थी कि मांग क्या रहा, मांग क्या रहा है। वो पूछ रहा है भाई ऐसा है कि बॉन्ड आपका आज 1125 में बिक रहा है, बोले वाईटीएम निकालो। तो बोलो ना वाईटीएम निकालो, ये तो बोल रहा प्रीवेलिंग इंटरेस्ट रेट अब सिमिलर बॉन्ड्स। वो बोल रहा है कि यार जो वाईटीएम है आपके बॉन्ड्स का, जो वाईटीएम है ना, वही वाईटीएम, वही रिटर्न सिमिलर बॉन्ड का भी होना चाहिए। क्या करना भाई उससे? बोले बस अब ऐसे ही पूछ लिया, जो वाईटीएम, जो रिटर्न आपके बॉन्ड का है वही रिटर्न उनका होना चाहिए, वो रिटर्न निकालो। बोल रहा सर सीधी सी बात वाईटीएम पूछ रहा है। और 6% और 8% दिया तो 6% और 8% से डिस्काउंट। सर वाईटीएम फॉर्मूले से मेथड से नहीं निकालोगे, डिस्काउंटिंग रेट दिया तो डिस्काउंटिंग रेट से निकाल के काम खत्म करोगे। 6% से निकाला, 8% से निकाला और इसको हमने इंटरपोलेशन करके आंसर निकाला, आंसर आ गया 7.5%। क्वेश्चन तो अच्छा है सर, एलडीआर में डालना चाहिए क्या? मेरे ख्याल से तो डालना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे तो समझ में आएगा नहीं, पर क्या लास्ट में पढ़ने लायक क्वेश्चन है, देख लेना। एलडीआर ये भी क्वेश्चन मुझे अच्छा लगा। क्वेश्चन नंबर 14, अ, अगर मैं सही बोलूं तो ये क्वेश्चन, अ, कब आया था सर? ये नवंबर 2022। अगर मैं बोलूं तो इस क्वेश्चन में गलती किया है इंस्टीट्यूट ने, पर देखो क्या है actually. Mister X want to invest कितना? 1 लाख रुपया, ठीक है सर, 7 साल के लिए 8%, मतलब कूपन हो गए 1 लाख का 8% कितना होता है देख लेंगे। फेस वैल्यू सर तो ये अच्छा है, 8 रुपए मिलेगा 7 साल तक। बोले 2 साल पहले इश्यू किया था तो भैया 5 साल बचे हुए हैं, आज से 5 साल, आप जहां खड़े हो वहीं से लाइन चालू होगी, मतलब 5 साल बचे हुए, आने वाले 5 साल तक हम 8-8 रुपया कमाएंगे और लास्ट में रिडीम्ड होगा 100।
तो बोल रहा है कि बताइए हम बॉन्ड का कितना प्राइस पे कर सकते हैं मैक्सिमम अगर डिस्काउंटिंग रेट नाइन परसेंट है तो, तो सर नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर देंगे, टाइम पास है। सर डिस्काउंटिंग रेट सेवन परसेंट है तो सेवन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर देंगे। सर डिस्काउंटिंग रेट ये हो ये हो तो टाइम पास हो गया। दूसरा, if the bonds are available at par, ठीक है, ये वाले पॉइंट में दिक्कत है मुझे। Bonds are available at par and one percent in the transaction cost, bond का जो भी प्राइस है वन परसेंट ट्रांजेक्शन कॉस्ट लगेगा। अब सवाल है कि वन परसेंट ट्रांजेक्शन कॉस्ट कब लगेगा, खरीदते समय कि बेचते समय? बॉन्ड्स पार पर अवेलेबल है, एट पार, एट पार मतलब सौ रुपए पर है और वन परसेंट ट्रांजेक्शन कॉस्ट तो इसी पे लगेगा, तो सर टोटल मिलाकर एक सौ एक रुपया लगेगा। यस, एक सौ एक रुपया लगेगा। ठीक है, तो आपसे इफेक्टिव यील्ड मांग रहा है, मतलब वाईटीएम मांग रहा है। तो वाईटीएम क्या होता है? ऐसा रेट जिससे डिस्काउंटिंग करे तो आज जितना पैसा जा रहा है वो आ जाए, मतलब एक सौ एक आ जाए, और एक सौ एक तो निकला है तो ये निकल गया वाईटीएम seven point seven five percent. खुद सोचो ना यार, है तो बड़ा सिंपल। इंस्टीट्यूट ने ना हद कर दिया, उन्हें कहा एक सौ एक रुपया आज लगा रहा है, आठ परसेंट, आठ रुपए की कमाई होगी, तो ये आ गया हमारा seven point nine two percent YTM, price of bond including transaction cost seven point nine two percent. Sir ये तो करंट यील्ड है, यस, पर क्या करें सर, साफ बोला ना इफेक्टिव यील्ड बोला, इफेक्टिव यील्ड तो सर वाईटीएम होना चाहिए ना। वाईटीएम मेरे ख्याल से seven point seven five percent मेरे हिसाब से सही है, पर उन्होंने करंट यील्ड निकाला है। ठीक है सर। और तीसरे पॉइंट में तो पक्का फंस गए बच्चे। तीसरे पॉइंट में कैसे फंसे? उन्होंने कहा find the number of days required to break even transaction cost if the bonds are available at par and two percent in the transaction cost. तो बोले ब्रेक इवन कितने दिन में हमारा ट्रांजैक्शन कॉस्ट रिकवर हो जाएगा, मतलब क्या कहना चाहते हैं भैया, एक लाख रुपया है, दो परसेंट, तो एक लाख का दो परसेंट, एक लाख का दो परसेंट, सर दो हजार रुपये हमारा ट्रांजेक्शन कॉस्ट लग रहा है टोटल। ठीक है, दो हजार रुपये हमारा टोटल ट्रांजेक्शन कॉस्ट लग रहा है। अब उनका ये कहना है कि ये दो हजार रुपये कितने दिन में, इंटरेस्ट कितना मिलेगा एक दिन का, एक दिन का इंटरेस्ट निकालो तो ये दो हजार रुपये कितने दिन में, तो एक लाख पर आठ परसेंट एक दिन का इंटरेस्ट निकाला उन्होंने, सर बाईस रुपये बाईस पैसे, दो हजार रुपये रिकवर करना है तो कितने दिन में रिकवर हो जाएगा, आंसर आया नाइन्टी डेज। सर ये क्वेश्चन पता नहीं बच्चों ने कैसे बनाया होगा, एग्जाम का क्वेश्चन था। ओके।
एग्जाम्पल नंबर नाइन क्यों करवा रहा हूँ? क्योंकि रियलाइज्ड यील्ड निकालना है। और रियलाइज्ड यील्ड कहाँ काम आएगा? रियलाइज्ड यील्ड और काम आएगा आपको आ, जब मैं बॉन्ड ड्यूरेशन बॉन्ड इम्यूनाइजेशन करूँगा ना तब रियलाइज्ड यील्ड काम आएगा। अभी एक बार देखोगे तो सर रियलाइज्ड वाईटीएम है क्या, रियलाइज्ड यील्ड है क्या? सुनो ध्यान से। एक हजार रुपये तीन साल के लिए नौ सौ सत्तर बारह परसेंट कूपन है, तो क्या वाईटीएम निकल सकता? निकल सकता सर। ये लगभग आया thirteen point two zero, thirteen, या फिर आप डर्टी पावर से कर लिया मैंने। क्यों सर डर्टी पावर से? क्योंकि कूपन नहीं है, कूपन है सर, ओके कूपन है। मैं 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 थोड़ा समझा रहा हूँ, सुनना ध्यान से। फॉर्मूला लगा है तो आंसर कितना आ गया? Thirteen point two zero percent. Thirteen point two zero percent का मतलब समझने की कोशिश करना। ओके सर, थर्टीन पॉइंट मैंने यहाँ भी समझाया सर, इसका मतलब है कि 970 आज लगाते हैं, 1410 मिलेगा, तो आंसर 13.20 आ जाएगा। यस सर, 1410 आया कहाँ से? प्लीज अब सुनना, सुनो सुनो सुनो, जल्दबाजी हो रही है, पहले प्यार से समझ, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। रियलाइज्ड यील्ड, सी इंटर में ये नाम था मॉडिफाइड आईआरआर। क्या चक्कर है सुनोगे, जो आप निकालते हो वाईटीएम कितना निकाला था भाई फॉर्मूले से? 13.20% निकल गया। ओके सर, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है सर कि देखो ना, आज हम 970 रुपया लगाएँगे, फर्स्ट ईयर में जो 120 रुपए आएगा उसको हम री इन्वेस्टमेंट कर देंगे इंटर, और किस रेट पे करेंगे? वाईटीएम का एक एजम्पशन है कि जो रेट निकला है उसी पर री इन्वेस्ट करोगे, तभी 13.20 कमाओगे, ये माना जाएगा। री इन्वेस्टमेंट किस पे करेंगे? तो याद रखना बॉन्ड रिस्क में भी काम आएगा 13.20 पे। सर ये कमाएँगे 13.20 पे, और लास्ट में तो 1000 वापस मिलेगा और 120 वापस मिलेगा, और तीन साल बाद ये पैसा हमारा जमा हो जाएगा। यहाँ तक ठीक है? बोलो हाँ। तो बताओ आपने लगाया कितना सर? सर लगाया था 910 रुपए, आया कितना? 1410। तो 970, सॉरी 970 लगाया था, लास्ट में हमको 1410 मिल रहा, परसेंटेज बताओगे तो 13, तो हम बोल सकते हैं कि हमने 13.20 परसेंटेज की कमाई की। रियलाइज्ड वाईटीएम का एजम्पशन बस इतना है कि जो इंटरमीडियरी कैश फ्लो आएगा उसको जो रीइन्वेस्टमेंट होगा वो उसी रेट पे होगा, लेकिन सच्चाई ये नहीं है। सच्चाई ये है कि ये रेट कुछ और भी तो हो सकता है। एक साल में आपको जो 120 रुपया मिला उस समय रेट री इन्वेस्टमेंट का कुछ और भी हो सकता है, 9% भी हो सकता है, 15 भी हो सकता है। तो फिर ये जो आप बता रहे हो कि देखो ये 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 पैसा आएगा, ये कहाँ से आएगा? इसलिए रियलाइज्ड वाईटीएम कॉन्सेप्ट आया पिक्चर में, और इस प्रॉब्लम थी री इन्वेस्टमेंट का, इसलिए बॉन्ड ड्यूरेशन कॉन्सेप्ट आया, बॉन्ड इम्यूनाइजेशन कॉन्सेप्ट आया।
सर बहुत ज़्यादा हो गया, आराम से ठीक है सर। तो अब ये मैंने लिख दिया, it means sir reinvestment rate दिया रहेगा आपको कि किस रेट से री इन्वेस्टमेंट हो रहा है। मान लो 9% से री इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो 970 यहाँ लगाया, बाद में इतना मिला 1393, तो 970 लगाया था वन थ्री, तो percentage this is realised YTM. तो सर रियलाइज्ड वाईटीएम में क्या किया जाता? कुछ नहीं किया जाता बेटे, जो बीच का कैश फ्लो है वहाँ री इन्वेस्टमेंट रेट पर री इन्वेस्टमेंट होता है, जो भी रेट दिया रहेगा उस समय का उस पर री इन्वेस्टमेंट हो, और उसको जोड़ के जो लास्ट में आएगा और फिर उससे निकालेंगे हम कौन से डर्टी पावर से, तो जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा? रियलाइज्ड वाईटीएम। और सर वाईटीएम क्या, वही नॉर्मल जो करते आ रहे थे। तो क्या रियलाइज्ड वाईटीएम पूछा जा सकता है? हाँ जी पूछा जा सकता है। तो इस पे एक क्वेश्चन था, मैं कट कर देता हूँ, कॉन्सेप्ट मैं करवा चुका हूँ तो मैं क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा। ये क्वेश्चन वैसे भी आईसीएआई का नहीं है। और ये कॉन्सेप्ट है dirty price and clean price, dirty price and clean price. तो सुनोगे ध्यान से सर, डर्टी प्राइस और क्लीन प्राइस होता क्या है भाई? सिंपल सी बात है, सिंपल। क्या हम बॉन्ड्स खरीदते हैं तो क्या हमें हर छः छः महीने में या हर साल इंटरेस्ट मिलता है? हाँ सर, हर छः छः महीने में इंटरेस्ट मिलता है। मान लो हर छः छः महीने में, मान लो कोई पहले का बॉन्ड्स इश्यू किया था कंपनी ने किसी और को, ठीक है, और उन्होंने बता दिया था ड्यू डेट होगी ये, ये तीस नौ इकतीस मार्च, तीस नौ इकतीस मार्च, पर हम बीच में बॉन्ड्स खरीद लेते हैं बीच में, तो उसका वैल्यूएशन कैसे? यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं मैं डर्टी प्राइस और क्लीन प्राइस में एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं। सर अगर हम यहां बॉन्ड्स खरीदते हैं बीच में, ध्यान से समझना मेरी बात, मैं जिस पर्सन से बॉन्ड्स खरीद रहा हूं बीच में, तो सर मुझे क्या देना पड़ेगा? मुझे बॉन्ड का प्राइस देना पड़ेगा। सर प्राइस कैसे निकलेगा? अगर मैं कहता हूं तो वो सामने वाला, मैंने मान लो एक मन से प्राइस निकाला कि भैया आपके बॉन्ड का प्राइस ना, आ, साढ़े आठ सौ रुपये, आठ सौ पचास इंटरेस्ट वगैरह, बोले और इंटरेस्ट इनका मतलब, बोले देखो कंपनी तो ड्यू डेट को इंटरेस्ट देती है, है ना, और आपको जो इंटरेस्ट, आप, आप अभी बॉन्ड्स खरीद रहे हो बीच में तीन महीने में बीच, और आप जब वो तीन महीने पूरे होंगे तो आपको पूरा कंपनी तो छह महीने का इंटरेस्ट देगी। तो यार तीन महीने का इंटरेस्ट जो मुझे मिलना चाहिए था वो आपको मिल रहा है। यस सर, डिबेंचर में पढ़ा हुआ है, सी इंटर में कम इंटरेस्ट, और यहाँ तो मैंने क्लास में पढ़ा रखा।
तो सर हमें दो चीजें का पैसा चाहिए, एक बॉन्ड का प्राइस है वो तो देना पड़ेगा और साथ में इंटरेस्ट का भी तो पैसा देना पड़ेगा। अगर मैं इंटरेस्ट का पैसा और बॉन्ड का प्राइस दोनों मिलाकर दे देता हूं तो उसको कुछ नाम बोलूंगा। तो यही समझाने की, अगर मैं बॉन्ड के प्राइस में इंटरेस्ट वगैरह सब मिलाकर बोलूंगा, this is come interest, come interest, तो इसको सर बोला जाता है डर्टी प्राइस। और सर इंटरेस्ट हटाकर इंटरेस्ट अलग से दूंगा और बॉन्ड का पैसा अलग से दूंगा, तो इसको बोला जाता है clean price, dirty price, clean price. इसको बोलते हैं बॉन्ड बेसिक वैल्यू और ये है फुल प्राइस या बॉन्ड। ओके सर, बात समझ में आ गई। अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है यार, प्लीज करो, करो कि करके जाना है। ओके सर, एग्जाम्पल देखें। यस, तो भाई डेट ऑफ परचेस है सर इकतीस। सर एग्जाम्पल करवाओगे कि सीधा क्वेश्चन करवा दूंगा? क्वेश्चन करवा दूं क्या? बस एग्जाम्पल भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन ही करवा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सर ये एलडीआर क्वेश्चन है क्या? मेरी नज़रों में ये एलडीआर क्वेश्चन, क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि एग्जाम्पल में तो मैं समझा चुका हूँ डिटेल में। Question, MP limited issue a new series of bond on January एक दो हज़ार दस। बॉन्ड जो है वो पार पर सोल्ड हो रहा है, ठीक है। कूपन रेट है दस परसेंट, मतलब सर दस रुपए नहीं, एक हज़ार का दस परसेंट सौ रुपए। एंड मैच्योरिटी ऑन इकतीस दिसंबर दो हज़ार पच्चीस। सर यहाँ से दो हज़ार दस से दो हज़ार पच्चीस मतलब सर सोलह साल हो गए। Yes, coupon payment are made semi annually on तीस जून और इकतीस दिसंबर ईच ईयर, ठीक है, छः छः महीने में कूपन है। Assume you purchase outstanding, outstanding समझ रहे हो ना? हाँ sir, outstanding MP limited bonds on first March दो हज़ार अठारह when the going interest rate, और वहां बारह परसेंट डिस्काउंटिंग रेट चल रहा है। क्या मांग रहा है भाई? What was the YTM of M, YTM मांगा है तो वाईटीएम का फॉर्मूला हमारे पास है, आई फॉर्मूले से करूंगा। अब सर रिडीम, रिडीमेबल वैल्यू नहीं दिया तो मैंने एक हज़ार ले लिया और बॉन्ड का प्राइस एक हज़ार है और बस फिर तो क्या था। बहुत सारे बच्चों ने इस क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन लिया, ऑब्जेक्शन लिए लिया कि सर सोलह नहीं आएगा यहाँ थर्टी टू आएगा क्योंकि सेमी एनुअली है। गलती हो गई सर, थर्टी टू आएगा तो जीरो, ठीक है। पर इंस्टीट्यूट ने ऐसे नहीं किया, इंस्टीट्यूट ने कहा कि भाई सीधा hundred divided by one thousand into hundred करके टेन परसेंट निकाल लिया। आंसर टेन परसेंट ही आना, आपको ही मालूम है इधर का तो उड़ ही जाएगा, यस, और हजार हजार डिवाइडेड बाई टू तो हजार ही होता है। तो इंस्टीट्यूट ने कहा कि ये टाइम पास बच्चों आप करो, मैं तो सीधा कर रहा हूँ, अब आपकी मर्जी।
और बच्चे कहाँ लगे थे? 16 की जगह 32 लिखना। हाँ बात सही है, गलती हो गई थी मुझसे, मैंने ना मेरा फोकस जीरो पे था, मुझे नहीं मालूम था कि मैं 16 और 32 पे मेरा फोकस ही नहीं था एक्चुअली। ठीक है सर, क्वेश्चन नंबर 6, अ, ये तो हो जाएगा सर। वाईटीएम प्रॉब्लम क्या, प्रॉब्लम क्या, डर्टी प्राइस और क्लीन प्राइस। ये पॉइंट नंबर 2 समझाने के लिए तो मैं बात कर रहा हूँ। पॉइंट नंबर 2 देखिए एक बार, what amount you should pay to complete the transaction of that amount, how much should be the accrued interest, accrued interest का कितना आएगा और बॉन्ड का बेसिक वैल्यू क्या होगा, मतलब clean price. Clean price. Sir bond कब खरीदा है आपने? 1 मार्च 2018। क्या हमको डायग्राम बनाना पड़ेगा? उसके बिना क्वेश्चन हो। तो ये आ गया हमारा 1 मार्च 2018। मैच्योरिटी डेट है 31 दिसंबर 2025 और हमें हर छः छः महीने में इंटरेस्ट मिलेगा 50 50 50 50 50। करते कैसे पहले सुन लो। हम कभी भी हमें यहाँ का वैल्यू निकालना, ठीक है, नहीं यहाँ का निकालना, यहाँ का 1 मार्च 2018, उसके बाद है 30/6/2018 को मुझे पूरा 50 मिलेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ तक का तो निकाल ही लो सर, इस यहाँ इसको भी खींच ले कि इसको नहीं खींच सकते क्योंकि यार ये कितने महीने वो देखना पड़ेगा, प्रॉब्लम ये है। ओके, सबसे पहले आप यहाँ तक तो निकाल ही लो, जितने भी 50 है उसको डिस्काउंटिंग यहाँ तक निकाल लीजिए और ये वाला 50 ऐड कर देना, मैं ये नहीं करवाया हूँ। तो सर 1 2 जितना भी मिलेगा सर, ये टोटल मिलाकर हमको 15 बार मिल रहा है 50 50, ठीक है। तो 50 50 मिलेगा 15 बार और डिस्काउंटिंग रेट 12%, तो 12 की जगह मैंने क्या ले लिया, 6 हाफ। तो सर नौ सौ दो रुपये साठ पैसे आ गया और उसमें मैंने पच-, ये वाला 50 भी ऐड कर दिया तो टोटल आ गया 952.60। ओके, ये वैल्यू यहाँ का नहीं है, अभी यहाँ का है। अब इसको डिस्काउंटिंग कर लेते कितने महीने पहले सर, ये 30/6 और हमें निकालना 1 मार्च, तो मार्च अप्रैल मई जून, 4 महीने से डिस-, पहले डिस्काउंटिंग कर लेते 1.0। तो ये जो आया सर इतना हम प्राइस देंगे, दैट्स इट. हम कितना देंगे 915.96, इसको बोला जाता है डर्टी प्राइस। और इसमें नो डाउट कि इंटरेस्ट जुड़ा हुआ होगा इस पीरियड का, 2 महीने का, 2 महीने का इंटरेस्ट निकालूँगा तो इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है एक्रूड इंटरेस्ट। मैं इंटरेस्ट का अलग से नहीं देने वाला हूँ, मैं कहता हूँ भाई 915 दे रहा हूँ, इसमें आपके वो जो 2 महीने आपके पास थे फिर मैंने खरीद लिया तो वो 2 महीने का इंटरेस्ट भी इसी में इंक्लूड है, दिस इज एक्रूड इंटरेस्ट। इसमें से इंटरेस्ट माइनस करूँगा तो इसको कहेंगे क्लीन प्राइस या bond basic value. Okay okay, question अच्छा है बेटे।
ठीक है, अब स्टार्ट करेंगे बॉन्ड रिस्क। और सर बॉन्ड रिस्क में क्या होगा, एक घंटा लगना है बॉन्ड रिस्क में, तो पूरा वाटर ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद बॉन्ड रिस्क पढ़ना स्टार्ट करेंगे। बॉन्ड रिस्क बड़ा टॉपिक है, बॉन्ड रिस्क पढ़ेंगे और ऑप्शनली कन्वर्टिबल बॉन्ड्स भी पढ़ लेंगे, मतलब ऑप्शन एम्बेडेड बॉन्ड्स भी खत्म हो जाएगा, मतलब बॉन्ड्स खत्म ही करना। यस, मैं सोच रहा हूँ बॉन्ड खत्म कर दो ना, टेंशन खत्म हो जाएगा। चलो ठीक, ब्रेक लेता हूँ, वाटर ब्रेक। चलो जी आगे चल रहे हैं और अब बात कर रहे हैं बॉन्ड रिस्क। It means यार सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर बॉन्ड वैल्यूएशन में है, बॉन्ड्स में, तो यही वाला टॉपिक है। सर बॉन्ड रिस्क क्या है? यील्ड के चेंज होने से बॉन्ड के प्राइस पे जो फर्क पड़ता है, this is price risk. अच्छा, मतलब दो टाइप का रिस्क मुझे समझाना है। वैसे तो एक री इन्वेस्टमेंट रेट रिस्क होता है और एक होता है प्राइस रिस्क। मैं प्राइस रिस्क की बात कर रहा हूँ। री इन्वेस्टमेंट रेट रिस्क क्या है सर, वो बॉन्ड इम्यूनाइजेशन में डिस्कस करेंगे, अभी ध्यान से समझना मेरी बात। ओके सर, सर अगर यील्ड डिक्रीज होगा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, मतलब समझ नहीं आ रहा। मतलब सिंपल सी बात थी यार कि आपने मान लो मेरी कंपनी के बॉन्ड्स खरीदे और आपको पता है कि 12% हम आपको देंगे, 12% पे बात हो चुकी है। It means आपने हमारी कंपनी के बॉन्ड्स खरीदे तो आपको 12% से आपने डिस्काउंटिंग करके बॉन्ड्स खरीदा, 12% हम आपको दे रहे हैं। और सर मार्केट में अगर यील्ड 15% हो गया तो आप तो फंस गए। आप खुद सोचो ना यार। हाँ सर, हमने आपसे एग्रीमेंट कर लिया कि हम आपको 12% देंगे, 12%, लेकिन मार्केट में, और उस समय ठीक था, मार्केट में रेट यही चल रहा था 12%, लेकिन मार्केट में सर रेट मान लो एक साल बाद 15% हो गया, खेल खत्म। फिर तो आप तो फंस गए, क्योंकि मार्केट में लगाओगे तो 15 कमाओगे, जबकि हमारे यहाँ तो 12। तो सर ऐसे बॉन्ड्स हम बेच देंगे, बिल्कुल बेचिए, बेचोगे तो कम में बिकेगी कि ज्यादा में? सर कम में, सस्ते में। कोई आपसे वो बॉन्ड्स क्यों खरीदेगा जिसपे कमाई 12% की हो रही है? तो सर प्रैक्टिकली जो मैं आपको समझा रहा हूं कि यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस गिरता है, और मैथमेटिकली आपको पता है जब भी बॉन्ड का प्राइस हमको डाउन करना होता है, बॉन्ड का वैल्यू डाउन करना होता है, तो यील्ड हमको बढ़ाना होता है, ज्यादा रेट लेना होता है। ठीक है, तो सर इसमें हमें पढ़ना क्या है बॉन्ड रिस्क में, दो चीज।
पहला फर्स्ट कि अगर मार्केट में यील्ड बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, अपोजिट। सवाल यह है कितना टाइम्स, वो टाइम्स निकालना है। मतलब सर समझाओ, मतलब मान लो निकला टू टाइम्स, इसका मतलब सर मार्केट एक परसेंट यील्ड एक परसेंट से बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस दो परसेंट से डाउन हो जाएगा। वो टाइम्स निकालना है जिसको मैं बोलूंगा बॉन्ड ड्यूरेशन। अच्छा सर वो टाइम निकालना है हमको, हाँ जी, ये जिसको हम क्या बोलेंगे, बॉन्ड ड्यूरेशन। और फिर क्या सीखना सर, उसके बाद ये सीखना है कि इस रिस्क को कैसे मैनेज किया जा सकता है। सर जैसे बीटा मैनेजमेंट है वैसे ही ना, हाँ जी वैसे ही कुछ करने वाले, इस रिस्क को कैसे मैनेज किया जा सकता है। ऐसा क्या करें कि यील्ड के चेंज होने से मेरे बॉन्ड पे कुछ इफेक्ट ना पड़े, ऐसा कुछ किया जा सकता है क्या? वो मैनेजमेंट पढ़ेंगे। हालांकि यहाँ उस मैनेजमेंट का नाम बॉन्ड इम्यूनाइजेशन करके देंगे हम, बस इतनी सी बात है। सर वहां भी बीटा पढ़ रहे थे, यहाँ भी बीटा ही पढ़ रहे हैं। पोर्टफोलियो में बीटा को हम बीटा ही बोलते थे, यहाँ हम इसको ड्यूरेशन बोलेंगे। अच्छा सर ड्यूरेशन, जैसे वहां पोर्टफोलियो में बीटा, यहाँ ड्यूरेशन। सर पोर्टफोलियो में हम बीटा मैनेजमेंट पढ़ रहे थे, यहाँ हम बॉन्ड इम्यूनाइजेशन पढ़ेंगे, that's it, खत्म, बस इतनी सी बात। तो पहला काम बीटा निकालना सीखना पड़ेगा, जिसको मैं ड्यूरेशन बोल रहा हूं। इफेक्टिव ड्यूरेशन हमारे कोर्स में नहीं है, ना तो इसका कोई क्वेश्चन है, लेकिन यकीन मानना बिना इफेक्टिव पढ़ाए मॉडिफाइड आपको समझ में नहीं आता, बट अब रिवीजन में हम नहीं उठाएंगे। ये इफेक्टिव ड्यूरेशन पे मैंने चर्चा किया था, ठीक है, मैं इफेक्टिव को इग्नोर कर रहा हूं, इफेक्टिव हमने खूब पढ़ लिया, हमारे काम की चीज है मॉडिफाइड। ओके सर, कन्वेक्सिटी भी बात किया था सर, कन्वेक्सिटी क्या होता था? कन्वेक्सिटी क्या होता था? कन्वेक्सिटी होता है कि यार यील्ड के चेंज होने से, ध्यान से देखना, ये मैंने बनाया है पर अभी अभी इतना टाइम आपको नहीं दे सकता। जब हमने नौ परसेंट डिस्काउंटिंग रेट लिया सर, तो बॉन्ड का प्राइस आया वन जीरो थ्री नाइन, ठीक, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट सर। जब नाइन परसेंट लिया तो बॉन्ड का प्राइस आया वन जीरो थ्री नाइन, ठीक है सर। अगर हम यील्ड दो परसेंट से बढ़ाते तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, है ना यार, ड्यूरेशन के हिसाब से, ड्यूरेशन वगैरह। हाँ सर, यील्ड बढ़ाएंगे तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, और गिर के आ गया नाइन फिफ्टी नाइन, यस नाइन फिफ्टी नाइन। जैसे ही बढ़ाए तो बॉन्ड का प्राइस हमने, ये दो परसेंट से बढ़ा तो बॉन्ड का प्राइस हमने कुछ टाइम्स निकला होगा ड्यूरेशन, हमने वन जीरो थ्री नाइन से गिराया और गिराकर इतना आ गया। लेकिन वही अगर हम ग्यारह परसेंट डिस्काउंटिंग रेट लेकर इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड से कर रहे हैं तो ये आ रहा है नाइन सिक्सटी थ्री। मैंने क्या समझाया था मैं आपको याद दिला देता हूं। मैंने ये समझाया था यील्ड के चेंज होने से बॉन्ड का प्राइस गिरता है एज पर बॉन्ड ड्यूरेशन।
लेकिन जो गिरता है ना वो इतना ज्यादा डाउन नहीं होता है, वो क्योंकि कन्वेक्सिटी होता है, वो स्ट्रेट लाइन नहीं होता, वो ऐसे जाता है एक्चुअल में, एक्चुअल में ऐसे जाता है। पर बॉन्ड ड्यूरेशन में क्या एजम्पशन है कि लीनियर होता है। काश मैं आपको बहुत सारा डिटेल समझा दूँ यहाँ पर, नहीं समझा पाऊँगा, बात आपके समझ में आ रही है। एज पर बॉन्ड ड्यूरेशन, जब हम ड्यूरेशन कैलकुलेट करेंगे, यस, जब ड्यूरेशन कैलकुलेट करेंगे, सर ड्यूरेशन बताओ ना कितना है, bond duration, bond duration 3.85, bond duration आया 3.85। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है अगर यील्ड 2% से बढ़ता है तो बॉन्ड का प्राइस 1039 टू इंटू 3.85, 7.70% से कम हो जाता है। तो जब मैंने 1039 माइनस 7.70% किया तो आंसर ये आया 959। ठीक, हमने क्या किया था seven point seven point, please अच्छे से समझ लेना भाई ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। जब बॉन्ड ड्यूरेशन आया था 3.85, जिन्होंने बीटा कर रखा उनको अच्छे से समझ में आएगा। तो बॉन्ड ड्यूरेशन आया था पॉइंट थ्री पॉइंट एट फाइव, जैसे ही हमने यील्ड बढ़ाया तो बॉन्ड का प्राइस 1% के लिए 3.85, तो 2 के लिए seven point seven five, seven point seven zero percent से डाउन होना चाहिए, तो बॉन्ड का प्राइस ये आना चाहिए as per bond duration method. लेकिन एक्चुअल में जब हमने इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड से किया तो बॉन्ड का प्राइस आया ही। इसका मैं मतलब मैं क्या कहना चाहता हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि बॉन्ड ड्यूरेशन जो हम निकाल लेते, निकालते हैं तो हम ये सोचते हैं कि लीनियर होगा, मतलब जो चेंज होगा वो लीनियर में होगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस गिरता है, पर इतना नहीं गिरता, थोड़ा सा ज्यादा ही रहता है, ठीक, क्योंकि जो पे ऑफ बनता है वो ऐसा कन्वेक्स बनता है, कन्वेक्सिटी। सर यील्ड के कम होने से बॉन्ड का प्राइस इतना नहीं बढ़ता, एज पर बॉन्ड ड्यूरेशन ये वाला प्राइस आएगा, एज पर इंट्रिंसिक वैल्यू ये सर थोड़ा सा ज्यादा बढ़ता है। अच्छा, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज में आ सकता है। यील्ड के गिरने से बॉन्ड का प्राइस गिरता है, as per bond duration method कुछ ज्यादा ही डाउन हो जाता है, लेकिन एक्चुअल में थोड़ा सा ऊपर रहता। यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस बढ़ता, यील्ड के गिरने से बॉन्ड का प्राइस बढ़ता है, पर एक्चुअल में बॉन्ड ड्यूरेशन थोड़ा नीचे रह जाता है। मतलब सर बॉन्ड ड्यूरेशन में नीचे ही रहेगा, यस, थोड़ा सा ज्यादा होता है एक्चुअल में इंट्रिंसिक वैल्यू मेथड से। ओके, पर हम ये कन्वेक्सिटी को इग्नोर कर देते हैं बॉन्ड ड्यूरेशन जब भी यूज करते हैं, that's it. तो यही था कन्वेक्सिटी जो मुझे आपको समझाना था। खैर तो दो टाइप के ड्यूरेशन होते हैं। हमारा टारगेट क्या है निकालने का? हमारा टारगेट था 3.85 कैसे निकाला जाए। अब 3.85 कैसे निकाला जाए, तो दो टाइप के ड्यूरेशन होते थे, इफेक्टिव ड्यूरेशन और मॉडिफाइड ड्यूरेशन। इफेक्टिव ड्यूरेशन हमारे काम का नहीं है, मैं बात करूंगा मॉडिफाइड ड्यूरेशन की। ओके, और एक एग्जांपल से समझते हैं। टारगेट क्या है हमारा, 3.85 कैसे निकला होगा ये देखने की। इफेक्टिव ड्यूरेशन से 3.85 निकला था, मॉडिफाइड से भी उतना निकलेगा, पर हम मॉडिफाइड ही यूज करेंगे। ओके, फेस वैल्यू बॉन्ड कितना है, 1000, ठीक है सर। कूपन है 10%, लाइफ है 5 साल और वाई टी एम है 9%। सबसे पहले हमको क्या निकालना है, बॉन्ड प्राइस, फिर बॉन्ड ड्यूरेशन, फिर मॉडिफाइड ड्यूरेशन, इसको वॉलेटिलिटी बोलते हैं। और सर ये जो ड्यूरेशन निकला इसको मकोले ड्यूरेशन बोलते हैं, मकोले ड्यूरेशन। और फिर पॉइंट नंबर 4, अगर यील्ड इंक्रीज हो जाएगा 50 बेसिस पॉइंट से तो बताइए बॉन्ड का प्राइस क्या होगा। सबसे पहले मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकालने से पहले आपको मैकोले ड्यूरेशन निकालना पड़ेगा। सर वो कैसे निकालते हैं? वो ऐसे निकालते हैं। सबसे पहला काम होगा, प्लीज़ ये टेबल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये टेबल से ही सब कुछ है, प्लीज़ अच्छे से कर लेना। सर सबसे पहले ईयर, ठीक है, फिर कैश फ्लो, फिर उसका प्रेजेंट वैल्यू, तो ये बॉन्ड प्राइस आ गया। सर इसमें कोई दिक्कत नहीं। ओके, अब मैं क्या कर रहा हूँ सुनना ध्यान से, मैं इस ईयर को इसके साथ मल्टीप्लाई कर, सर वेटेड, हाँ जी, टाइम वेटेड एवरेज, हालांकि इसका लॉजिक मैंने बहुत अच्छे से समझाया आप, एवरेज ड्यू डेट बोलकर समझाया था। सर 2 को इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया, 3 को इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया, 4 को इसके साथ मल्टीप्लाई किया, 5 को इसके साथ मल्टीप्लाई किया और दिस डिवाइडेड बाय दिस कर दिया, तो ये आ गया मकोले, ये आ गया ड्यूरेशन, मकोले ड्यूरेशन इसी को बोलते हैं। आईसीएआई जनरली क्या कर रहा है, आईसीएआई जनरली सुनना ध्यान से, वो इसका वेट निकाल रहा है, मतलब this divided by this, weight निकाला और वेट को मल्टीप्लाई किया तो सीधा आ गया ड्यूरेशन। और मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकालने का या वॉलेटिलिटी निकालने का फॉर्मूला है, ये जो ड्यूरेशन निकलेगा इसको डिवाइड कर दीजिए one plus Y T M से, तो आंसर आ गया 3.84, that's it, और कुछ नहीं करना। हालांकि इसका फॉर्मूला भी है, मतलब सर ये 4.184 निकालने का फॉर्मूला भी है, पर मत लगाना, टेबल से काम करना। कौन कौन से टेबल में क्या क्या आता है सुनना ध्यान से। Sir year cash flow present value, अब इसका वेट निकालो, ये कॉलम को भूल जाओ, ज़्यादा अच्छा है, ये इंस्टीट्यूट ने बहुत कम यूज किया पर मुझे करवाना था। तो सर ये वेट निकाला और weight into year, weight into year, तो ये आ गया, इसका सम किया तो आ गया ड्यूरेशन, ड्यूरेशन को one plus Y T M से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया 3.84। और क्या 3.84 का मतलब आपको पता है? हाँ सर पता है, ठीक, 3.84 का मतलब पता है।
फिर मैंने कहा कि मान लो 50 बेसिस पॉइंट से इंक्रीज होता है सर, मतलब, मतलब 50 बेसिस पॉइंट से इंक्रीज होगा यील्ड तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, अपोजिट होता है। तो कितने परसेंटेज से गिरेगा? तो पहले मैंने वो इफेक्ट निकाला, प्लीज ध्यान से समझना। मैंने इफेक्ट, इफेक्ट कैसे किया सर? माइनस मॉडिफाइड, माइनस का साइन क्यों लगाया सर? माइनस का साइन इसलिए लगाया क्योंकि अपोजिट रिलेशन होता है, यील्ड बढ़ता है तो बॉन्ड प्राइस गिरता है। और 50 बेसिस पॉइंट्स को 50 डिवाइडेड बाय 100, वो क्यों किया? क्योंकि बेसिस पॉइंट समझ गए हो आप, एक बेसिस पॉइंट्स मतलब 100, 100 बेसिस पॉइंट्स मतलब एक परसेंटेज। तो सर मल्टीप्लाई करने से आ गया minus one point two nine percent. अब बस निकाल लो 1039, माइनस का साइन है माइनस, तो सर बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, that's it. Yield के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस गिरेगा और गिर के क्या आ जाएगा 1019। ठीक है, इस एग्जाम्पल में क्या सीखने सर? इस एग्जाम्पल में सबसे पहला काम है ड्यूरेशन। देखो यार सिंपल सी बात है, ज़्यादा दिमाग मत चलाओ, दो ही चीज़ें हैं। एक तो ड्यूरेशन निकालना है, ठीक है, मकोले ड्यूरेशन। उसके बाद सर हमको मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकालना है, ठीक है। उसके बाद वो बताएगा कि यील्ड इतने परसेंट से बढ़ गया, तो फिर देख लेंगे बॉन्ड कितने परसेंट से गिरेगा। तो इफेक्ट निकालना निकालो, नहीं निकालना मत निकालो, तो भी आंसर आ सकता है। तो दूसरा और एक तरीका है सर मैकोले ड्यूरेशन निकालने का, दूसरा और तरीका है क्या? हाँ जी, जेड सी बी का। पर पहले मैंने कुछ फॉर्मूला लिखवा लिया है, प्लीज ये फॉर्मूले आ सकते हैं तो आपको ध्यान देना है। Z C B zero coupon bonds का ड्यूरेशन क्या हो सकता है सर? मैच्योरिटी पीरियड ही उसका ड्यूरेशन होगा। क्यों सर? आराम से सोचा था आपने, और कैसे सोचा था आपने बताओ सर। यहाँ तो कुछ आएगा नहीं, सीधा लास्ट में आएगा। तो आपने डिसाइड किया था हम लोगों ने कि जीरो कूपन बॉन्ड्स का मैंने बोला भी था निकालो करके, और आपने इधर जीरो जीरो लिख लिया था, मुझे याद है अच्छे से। तो जेड सी बी का ड्यूरेशन क्या होगा? उसका मैच्योरिटी पीरियड होगा। अगर वो मैच्योरिटी पीरियड 5 साल है तो 5 साल। सर परपेचुअल बॉन्ड का ड्यूरेशन क्या हो सकता है? तो उसका ड्यूरेशन का फॉर्मूला है one plus Y T M divided by Y T M, याद करना पड़ेगा, वन प्लस वाई टी एम। दूसरा सर ये जो, अ, परपेचुअल बॉन्ड का ड्यूरेशन हमको पता लग गया है, जेड सी बी का ड्यूरेशन हमको पता लग गया, लेकिन सर ये वाला बॉन्ड्स है जिसका आपने निकाला 4.184, ये किसी और तरीके से भी निकल सकता है कि हाँ जी इसका एक फॉर्मूला है और ये फॉर्मूला है, अगर याद कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। सर हमें फॉर्मूला याद करना ही पड़ेगा, ऐसा जरूरी है क्या? बिल्कुल जरूरी।
सर जितने भी क्वेश्चंस हो गए वो किस मेथड से निकाले जाएँगे? टेबल वाला मेथड, इस मेथड से नहीं निकालने। पर मैंने कुछ क्वेश्चन में इस मेथड से निकाला है क्योंकि जल्दी क्वेश्चन हो रहा था, तो मैंने कहा यार जल्दी ऐसे भी कर सकते हैं। आईसीएआई इससे भी निकालता है, एक क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन में इससे निकाला, हालाँकि वो भी टेबल से ही निकालता है, तो हम टेबल से ही निकालेंगे। ये फॉर्मूला याद मैंने शायद याद करवा दिया था, पर अगर आप याद नहीं भी करना चाहते तो भी कोई समस्या नहीं है, हम इसी टेबल से निकालेंगे 4.184। ओके, क्वेश्चन नंबर 17। अच्छा एक बात और बोल रहा हूँ, बॉन्ड ड्यूरेशन का क्वेश्चन है आपके को, पहले क्वेश्चन नंबर 17 बात कर ले। सर ये हमारे, अ, उसका है क्या AFM मॉड्यूल का? ये तो नहीं है, पर इसके बाद वाला क्वेश्चन है, वो उस बाद वाला क्वेश्चन मैं होमवर्क दूँगा। क्यों सर? क्योंकि ये ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, तो पहले इसको डिस्कस कर ले। The following data is available for a bond. Face value दिया है, कूपन दिया है, यील्ड टू मैच्योरिटी दिया है, रिडेम्पशन वैल्यू दिया है, सर ईयर्स टू मैच्योरिटी है, ठीक है, और यील्ड टू मैच्योरिटी दिया हुआ है 15। राउंड ऑफ करना 3 डेसिमल प्लेसेस तक। क्या मांग रहे हो भाई? सर 1000 का 11% मतलब सर एक सौ दस रुपये यार कूपन होगा, ठीक है। और लास्ट में रिडीम्ड कितना होगा सर? लास्ट में रिडीम्ड होगा 1000, लास्ट में सर छठवें साल हमको 1110 मिलेगा, ठीक है। 15% से डिस्काउंटिंग करना, करंट मार्केट प्राइस निकालना है, ड्यूरेशन निकालना, वॉलेटिलिटी निकालना है और एक्सपेक्टेड प्राइस निकालना है। तो बनाए क्वेश्चन। सर ईयर लिखा, ये लिखा, वाईटीएम लिखा, फैक्टर लिखा। अब इसका वेट निकाला, इसका दिस डिवाइडेड बाय दिस ये आ गया, दिस डिवाइडेड बाय दिस ये आ गया, और वेट को मैंने ईयर से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है सर। तो फाइनली ये आ गया और ये आ गया ड्यूरेशन 4.57। पर मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए वॉलेटिलिटी। ये जो ड्यूरेशन आया इसका नाम क्या है सर? इसका नाम है मैक्यूले ड्यूरेशन। पर फिर भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हम वॉलेटिलिटी निकालेंगे, formula duration divided by one plus Y T M, तो ये आ गया 3.974। अब पहले पॉइंट में लिखा है कि यील्ड इंक्रीज हो रहा है 100 बेसिस पॉइंट से, और मैं हमेशा मॉडिफ इफेक्ट निकालूँगा सबसे पहले, टेंशन खत्म। 100 बेसिस पॉइंट, तो मैंने माइनस मॉडिफाइड ड्यूरेशन लिखा, क्यों लिखा? क्योंकि इनवर्स रिलेशनशिप होता है, ठीक है। तो ये सर आ गया 3.794%। सर यील्ड इंक्रीज हो रहा है तो बॉन्ड प्राइस गिरेगा और ये माइनस का साइन है तो यहाँ सीधा माइनस कर दिया। जो बॉन्ड प्राइस पहले निकला था ना 848, वो सीधा माइनस कर दिया, तो आंसर आ गया मेरा 814.6। सिंपल है यार, एक्सपेक्टेड प्राइस, इग्नोर कन्वेक्सिटी। सर अगर ये डिक्रीज होता है, डिक्रीज होता है तो देखो मैंने कैसे किया, यहाँ माइनस का साइन है और डिक्रीज हो रहा है तो माइनस सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो सर 2.908 प्लस में आया है तो प्लस कर देंगे, आंसर आ जाएगा 873। ज़्यादा मुश्किल नहीं है सर। हम ये इफेक्ट ना निकाल के सीधा कर लेंगे कि अपने दिमाग चला के कर लीजिए, वो भी आसान है।
ठीक है जी। अब मैं क्या बोल रहा था, एक क्वेश्चन है जो आपके AFM मॉड्यूल में है, लेकिन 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 वो नहीं करवाऊंगा क्योंकि वो इससे आसान क्वेश्चन है। जी सर, चलो इस पे। यस, ये वाला क्वेश्चन है भाई और ये ज़्यादा सिंपल है, हालांकि ये आपका टी वाई के 26 पेज नंबर 5.29 है, बट ये वैसे भी मैंने होमवर्क दे दिया था। पिछला वाला क्वेश्चन आप एल डी आर में लिख लो, कर लो, बहुत अच्छा है। यस सर, अगर मैं कहूँ बॉन्ड ड्यूरेशन का कोई क्वेश्चन एल डी आर में करना है तो ये वाला पक्का कर लेना, अच्छा क्वेश्चन। ठीक है, ओके सर, आगे चल रहा हूँ मैं। तो सर ये वाला क्वेश्चन कट कर दो, क्या करोगे ज़्यादा क्वेश्चन, भले ये आपके AFM मॉड्यूल का है। सर ये भी कट कर दीजिए, कट कर दो बेटे, कट कर दो, ये सब कट करो। हालांकि बॉन्ड ड्यूरेशन का ये वाला क्वेश्चन अच्छा है। <clears throat> सर ये वाला क्वेश्चन है कौन सा, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर तो है नहीं आपकी बुक पे में क्वेश्चन नंबर होगा, वो देख लीजिएगा। पढ़ूं जी मैं एक बार, हमारी बुक में पेज नंबर 31 पे मिल जाएगा। Okay sir, Excel Ispat limited has made issue, sir 14% debenture issue कर रहे हैं, ठीक है, नॉन कन्वर्टिबल डिबेंचर मतलब एनसीडी। वैसे मैं कन्वर्टिबल डिबेंचर वगैरह के विषय में समझाऊंगा, आज तो नहीं हो पाएगा, कल ही बात करेंगे। सर इश्यू कब किया था, 1 जनवरी 2007 को, और डिबेंचर का फेस वैल्यू कितना है 100, और करंट मार्केट प्राइस है 90, तो 100 रुपए का 14%, 14 रुपीज इंटरेस्ट मिलेगा। अब यहां से यहां तक टाइम पास कर दिया इंस्टीट्यूट ने, आप भी जानते हो ये पूरा पैराग्राफ टाइम पास है। सिर्फ वो ये कहना चाहता है कि जो इंटरेस्ट दिया जाएगा वो हर छः छः महीने में इंटरेस्ट दिया जाएगा, मतलब सात सात रुपए। हमने इस पे बहुत बहस भी किया था कि क्या है, चेक इश्यू करना है, सब टाइम पास है। सात रुपए, सात रुपए, सात रुपए, सात रुपए, ऐसे पाँच साल में दस बार इंटरेस्ट दिया जाएगा, तो वो हमें दिया दिया। सबसे पहले करंट यील्ड निकालना, वाई टी एम निकालना है। तो करंट यील्ड हमने निकाला आई करंट मार्केट प्राइस, ठीक है सर सात रुपए, और ये है छह महीने का, तो बारह महीने का fifteen point five five percent. Y T M आप ट्रायल एंड एरर से भी निकाल सकते हैं, फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं। मैं फॉर्मूले से निकालूंगा और मेरे ख्याल से ये आ गया 16.84%, मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी। सर ड्यूरेशन निकालना है तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि ड्यूरेशन आपसे ना निकले, बस ऐसे लिख देना, फैक्टर से मल्टीप्लाई कि ये और इसका वेट निकाल लेना, वन टू से मल्टीप्लाई कर लेना, seven point three six eight, but यहाँ रुक जाना।
ड्यूरेशन कभी भी ईयर्स में निकाला जाता है। सर ईयर्स में क्यों निकाला जाता है, समझाया है यार, एवरेज ड्यू डेट वगैरह करके सब समझाया हूँ, पर ठीक से देखो ये कितने साल है सर, ये पाँच साल। पीरियड कितने हैं सर, दस पीरियड है, टेन पीरियड्स है, दस पीरियड्स है और टोटल ईयर है पाँच साल। ठीक है, अब मैं कहता हूँ पीरियड्स को ईयर में कन्वर्ट करना सर दो से डिवाइड करना पड़ेगा। यस, तो ये भी जो निकला है ना ये तो पीरियड से निकला है और मुझे ईयर में कन्वर्ट करना सर दो से डिवाइड करना पड़ेगा, तो मैंने दो से डिवाइड कर दिया, तो ये क्या आ गया ईयर्स, और यही हो गया ड्यूरेशन। हालाँकि उन्होंने पता नहीं मॉडिफाइड ड्यूरेशन मांगा है कि नहीं मांगा है, तो नहीं मांगा है, नहीं मांगा। रियलाइज्ड वाईटीएम मांगा है। अगर इंटरमीडिएट कूपन जो है वो उसको हम रीइन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे या जीरो पर, जीरो रेट पर रीइन्वेस्टमेंट कर रहे, तो सर कोई फर्क नहीं पड़ता, फिर तो कुछ है ही नहीं है। मेरे ख्याल से आपने realised YTM, sir cash outflow कितना है, नब्बे रुपये, हर साल कितना मिलेगा, सात सात रुपये, सर उसको रीइन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है तो सात इंटू दस सत्तर रुपये प्लस सौ, सौ क्या चीज़ है लास्ट में जो मिलेगा, तो नब्बे रुपये लगा रहा है, एक सौ सत्तर रुपये आ रहा है, तो डर्टी पावर से आंसर निकाल लोगे, आंसर आ गया thirteen point one four percent. Simple realised YTM या रियलाइज्ड यील्ड। इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी, इस क्वेश्चन में बस एक ही खास बात थी, ये जो दे रखा है ये टोटल पीरियड से दे रखा है, ड्यूरेशन कभी भी ईयर्स में निकलेगा तो डिवाइडेड बाय टू क्यों किया, क्योंकि इसको हाफ ईयरली इसी वजह से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पढ़े जी, तो दो बॉन्ड्स है, यस, एक की लाइफ है पाँच साल, एक की लाइफ है बीस साल, दोनों की फेस वैल्यू एक हजार रुपये, कूपन है आठ percent and selling at par. ठीक है, एज्यूम that yield, एक बात, एक बात, एक बात, हाँ सर, फेस वैल्यू एक हजार है और मार्केट प्राइस भी एक हजार है, मतलब sir bond selling at par है और रिडीमेबल भी एट पार है। तब एक बात समझ में आती कि जो कूपन है, कूपन, कूपन सर कितना है आठ परसेंट, तो उसका वाई टी एम भी आठ परसेंट होगा और उसका करंट यील्ड भी आठ परसेंट होगा, चाहो तो चेक करके देख लेना। ये बात हमने बहुत कुछ कैलकुलेशन के बाद एक बात समझी थी, बॉन्ड सेलिंग एट पार है, रिडीमेबल एट पार है, तो उसका जो कूपन होगा वही उसका वाई टी एम होगा।
अगर यील्ड गिर के 6% हो जाए तो सर बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, बढ़ेगा, सॉरी यील्ड गिर के 6% हो जाए, यील्ड गिरेगा तो बॉन्ड प्राइस बढ़ेगा, ठीक। बताइए बॉन्ड प्राइस इंक्रीज होगा? सर इंक्रीज होगा 100%। पूछ रहा बताइए what percentage of this increase और decrease comes from a change in percent, percentage value of bonds principal amount और percentage of this increase और decrease comes from change in present value of interest. क्या कहना चाहता है वो यहीं से समझा दे। देखो जब 8% पे आप बॉन्ड, कोई भी एक बॉन्ड 5 इयर्स बॉन्ड ले लेते हैं, 5 इयर्स बॉन्ड, जब रेट था 8% तो आपने बॉन्ड का वैल्यू निकाला, ये हो गया प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इंटरेस्ट और ये हो गया प्रेजेंट वैल्यू ऑफ प्रिंसिपल, तो आंसर कितना आ गया 1000 सर। अब रेट आपने 6% कर दिया तो प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इंटरेस्ट ये आया और ये आया, तो टोटल बॉन्ड का प्राइस बढ़ गया 1084। तो बताइए बॉन्ड का प्राइस कितने से बढ़ा? सर 84 रुपीज से। तो प्रेजेंट वैल्यू प्रिंसिपल कितना बढ़ा? 66। और प्रेजेंट वैल्यू ऑफ इंटरेस्ट कितना बढ़ा? 18। तो बोले परसेंटेज बताओ ना, 84 में 84 से बढ़ा ना, तो 84 में 18 कितना प्रपोर्शन है और 66 कितना प्रपोर्शन। ओके सर, बस यही पूछा था। हालाँकि ये जो क्वेश्चन है इसको बनाने का उद्देश्य कुछ और था, कुछ और समझाना चाहता था, वो हमने क्लास के साथ साथ डिस्कस भी किया था कि एक्चुअल में ये बोल रहा है कि जो लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ बॉन्ड्स है उसमें इंटरेस्ट का ज्यादा फर्क पड़ता है, ऐसा कुछ मैंने आपको समझाया था। अभी मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता। ओके सर, ठीक है, ये मांगा था ये कर दिया, ऐसे जैसे इसका किया था ऐसे 20 ईयर बॉन्ड्स का भी हो गया। ओके सर, कर लोगे। फिर बॉन्ड ड्यूरेशन मांगा है, बॉन्ड ड्यूरेशन आप चाहो तो टेबल से कर सकते हो, मैंने फॉर्मूले चिपका कर कर लिया। एक बात और समझना, एक बात और समझना, जब वाई टी एम 7% था तो बॉन्ड ड्यूरेशन 5.097 आया। जब वाई टी एम 10% किया हमने, हमने कहा वाई टी एम 7% है, चलो बॉन्ड ड्यूरेशन निकालते हैं, तो ये आया सर। हमने कहा अब वाई टी एम चलो 10%, वाई टी एम बढ़ाया तो बॉन्ड ड्यूरेशन ये आया। सर ये कहाँ से आया वो मैं बता दूँगा, इसका मतलब समझ रहे हो सर। अगर वाई टी एम, इस वाई टी एम, वाई टी एम कम रहेगा तो बॉन्ड ड्यूरेशन ज्यादा रहेगा, सर वाई टी एम ज्यादा रहेगा तो बॉन्ड ड्यूरेशन कम हो जाएगा। मतलब सर अगर यील्ड इंक्रीज होता है तो बॉन्ड ड्यूरेशन डिक्रीज होता है, because proportion of present value of cash inflow of last will decrease. मतलब सर ये आपको मैंने करके दिखाया था ये बात, बट अब दिक्कत है, ये देखो ये निकाला था सर, ये कितने परसेंट पे निकाला था, ये सेवन परसेंट, और ये कितने परसेंट पे निकाला, टेन परसेंट पर। अच्छा ये सेवन परसेंट पे, ये टेन परसेंट पे। बॉन्ड ड्यूरेशन दिख रहा है सर, ये था five zero nine eight, five point zero nine eight. Okay sir, और सर यील्ड बढ़ा तो बॉन्ड ड्यूरेशन ऑटोमेटिक कम हो गया, और इसका इफेक्ट भी दिखाया था, ये एक्स, एक्सेल में काम करवाया था। खैर सर छोड़ो सर, रिवीजन जैसे करो, रिवीजन, रिवीजन में एक बात समझ में आ गई कि यील्ड के बढ़ना, अगर यील्ड बढ़ता है, यील्ड हम ज़्यादा रेट लेते, बढ़ता नहीं है, अगर यील्ड हम कम रेट लिया तो ये ड्यूरेशन आ गया, ज़्यादा रेट लिया तो ड्यूरेशन का, तो यील्ड अगर हम ज़्यादा लेते तो बॉन्ड ड्यूरेशन कम रहता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर आ गया। बस ये ड्यूरेशन और इम्यूनाइजेशन करवा देता हूँ ना तो मेरा बॉन्ड रिस्क खत्म हो जाएगा, फिर कुछ नहीं है। Mister is planning for making investment in bonds one of two mutual company, X limited और वाई लिमिटेड। और सर एक्स लिमिटेड का फेस वैल्यू दस हज़ार, इसका भी दस हज़ार, कूपन रेट है फाइव ईयर्स, दोनों का मैच्योरिटी है। Current market price X limited का है ये, और दोनों ही बॉन्ड्स का सेम यील्ड है। This Mister A consider duration of bonds as the basis of decision making. Mister A क्या चाहता है? मिस्टर ए चाहता है कि यार बस मैं ड्यूरेशन देखूँ, ड्यूरेशन और ड्यूरेशन के हिसाब से डिसाइड करूँ कि कौन सा बॉन्ड्स खरीदना है। ड्यूरेशन के हिसाब से कैसे डिसाइड करोगे? जिसका ड्यूरेशन ज़्यादा है कि जिसका ड्यूरेशन कम है, वो डिपेंड करता है सर कि मार्केट में क्या होने वाला। बात समझा, ड्यूरेशन मतलब मॉडिफाइड ड्यूरेशन, ड्यूरेशन ज़्यादा आएगा तो मॉडिफाइड भी ड्यूरेशन ज़्यादा आएगा। ड्यूरेशन का मतलब आप वॉलेटिलिटी समझ लीजिए। तो सर वैसे तो देखा जाए अगर मार्केट में यील्ड गिरने वाला है तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, तो ऐसा बॉन्ड खरीदेंगे जिसका ड्यूरेशन ज़्यादा हो। कॉन्सेप्चुअल, अगर मार्केट में यील्ड बढ़ने वाला है तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, तो ऐसा बॉन्ड्स खरीदेगा जिसका ड्यूरेशन कम से कम हो। पर फिर भी छोड़ दो ना मार्केट को, ज़्यादा ड्यूरेशन मतलब ज़्यादा वॉलेटिलिटी, ड्यूरेशन ज़्यादा मतलब ज़्यादा वॉलेटिलिटी। तो सर हम ऐसा बॉन्ड्स खरीदेंगे जिसमें डेविएशन कम, यस मतलब ड्यूरेशन कम हो। तो बस ड्यूरेशन निकालना था। तो सबसे पहले हमने क्या किया सर, सर दिक्कत क्या थी इसमें? दिक्कत कुछ नहीं थी। एक्स लिमिटेड, आ, हमें वाई टी एम चाहिए था, करंट मार्केट प्राइस दिया हुआ था एक्स लिमिटेड का, तो एक्स लिमिटेड का हमने वाई टी एम निकाल लिया। क्यों निकाला? क्योंकि सेम वाई टी एम हमें किसके लिए रखना पड़ता, वाई लिमिटेड। और फिर हमने क्या किया, आप टेबल बना के कर लेना, मैंने फॉर्मूले से काम कर दिया, मैंने ड्यूरेशन निकाल लिया। इस बॉन्ड एक्स का ड्यूरेशन आ गया 4.59 इयर्स और बॉन्ड वाई का आ गया 4.61 इयर्स।
कौन सा बॉन्ड्स खरीदेंगे सर जिसका ड्यूरेशन कम है, तो bond Y should be purchase due to lower duration, that's it. Duration निकालना आपको आता है। आगे चलो। क्वेश्चन नंबर 21 अच्छा क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि ये मिसिंग फिगर है। फेस वैल्यू 1 लाख रुपए था, हाँ सर, वाई टी एम था 16%, और इसमें हमको ढूंढना क्या था सर? हमको ढूंढना था करंट मार्केट प्राइस। तो सर वाई टी एम दिया है ना, यस, पर कूपन नहीं दिया था। जो फ्यूचर में इंटरेस्ट आएगा उसका प्रेजेंट वैल्यू डिस्काउंटिंग किससे करेंगे? वाई टी एम से। वाई टी एम तो 16%, पर प्रॉब्लम बस इतनी है कि कूपन नहीं दिया था। तो हमने कूपन को क्या लेकर किया था? एक्स। और क्या दे दिया था हमको सर? हमको दे दिया था ड्यूरेशन दे रखा था 4.3202। तो फिर हमने टेबल बनाया था, याद करो, हमने सर कूपन को एक्स माना था और लास्ट में 1 लाख प्लस एक्स उसको मल्टीप्लाई किया था यहाँ, और फिर इसको ईयर से मल्टीप्लाई, हमने वेट वाला नहीं किया, और फिर दिस डिवाइडेड बाय दिस क्या निकलता था? ड्यूरेशन। और ड्यूरेशन तो हमको दिया हुआ है 4.3202, और इसके हेल्प से हमने निकाला तो वो आ गया 15%। वैसे तो हमारा 14.98% आया था, पर कूपन ऐसा होता नहीं है 14.98, 14 पॉइंट, तो हमने इसको राउंडेड ऑफ करके कितना लिया था? 15, और 15 ही था वो एक्चुअल। ओके सर, और फिर हमने क्योंकि मार्केट प्राइस निकालना था तो हमने इसको डिस्काउंटिंग कर दिया, कूपन को 16% से डिस्काउंटिंग कर दिया, तो आ गया 96275। अगर मेरी पूछो क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ठीक है सर। अब बात किसकी होती सर? अब बात होती है कन्वेक्सिटी ऑफ बॉन्ड्स। ये दिक्कत है यहाँ, अब कन्वेक्सिटी आ गया, अब ध्यान से समझना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा अंदर घुस के बात नहीं करूँगा, कॉन्सेप्ट पे नहीं जाऊँगा। मैं जानता हूँ बहुत टेक्निकल कॉन्सेप्ट है ये वाला जो कन्वेक्सिटी पढ़ाने में, लेकिन कुछ एग्जाम्पल याद है। ऐसा किया था हमने, सबसे पहले बॉन्ड प्राइस निकाला था तो सर 1039 आ गया था, फिर 7% पे निकाला था तो 1123 आ गया था, फिर 11% पे निकाला था तो 963 आ गया था, फिर ड्यूरेशन भी निकाल लिया था, कोई भी ड्यूरेशन मॉडिफाइड या इफेक्टिव, ठीक है, ये भी हो गया था। ये वाला याद है? हाँ सर, ये किसके हिसाब से प्राइस निकला था? ड्यूरेशन के हिसाब से, लेकिन एक्चुअल में तो प्राइस 1123 और 963 है। हाँ सर। अब सुनो क्या है कन्वेक्सिटी, कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट क्या है, सुनना ध्यान से प्लीज प्लीज। मेरा ये कहना है जब हम ड्यूरेशन मेथड को यूज करते तो हमारा आंसर यहाँ कुछ आ जाता है, पता नहीं क्या आया होगा, यहाँ कुछ आया होगा।
959। जब ड्यूरेशन मेथड को यूज किया तो 959 आ गया, जो कि इग्नोर किया था कन्वेक्सिटी को। अगर हम इसमें कन्वेक्सिटी का परसेंटेज जोड़ दे तो आंसर क्या जाएगा, ये आना चाहिए। तो बोले कितना कन्वेक्सिटी है वो निकालो, डिफरेंस निकालो, दैट्स इट, और कुछ नहीं। कन्वेक्सिटी का मतलब है कि इसमें अगर ये जो प्राइस निकल रहा है इसमें कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट कर दे तो आंसर 963 आना चाहिए। ये जो प्राइस निकल रहा है इसमें कन्वेक्सिटी का भी एडजस्टमेंट कर दे तो आंसर 1123 आना चाहिए, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना। ओके, तो हमारा ड्यूरेशन तो आ गया था सर, और ड्यूरेशन को यूज करके आंसर 959 और 1119 आ रहा था, पर अब क्वेश्चन कहेगा नहीं कन्वेक्सिटी भी निकालिए, तो कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला है डेरिवेशन के विषय में मत। सी स्टार, सी स्टार बोला है, इंस्टीट्यूट भी सी स्टार बोलता है, C star is P two plus P one, मतलब सर दो प्राइस निकालना पड़ेगा, ये वाले दो प्राइस आपको निकालना पड़ेगा, P two plus P one minus two P zero. Logic मैं आपको इफेक्टिव ड्यूरेशन से दिया था इसका, अभी नहीं देना। Divided by two P zero into change in yield. Please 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 logic मत पूछना, मैंने बहुत टाइम बर्बाद किया हूँ इस पे, ये सब ये सब ये टाइम पास किए थे, बहुत सारा कुछ किए, अभी मैं नहीं कुछ नहीं करने वाला। चेंज सर कन्वेक्सिटी क्या है? कन्वेक्सिटी यही है कि यील्ड के चेंज होने से ड्यूरेशन में भी तो चेंज होता है, तो सही वाला ड्यूरेशन बोलो ना भाई, तो वही मैं कर रहा हूँ सर। एक बड़ा वाला प्राइस, एक छोटा वाला प्राइस और two P zero change in price divided by P zero और चेंज इन यील्ड कर दिया। इसको सॉल्व किया तो 9.625 आया। ये कन्वेक्सिटी नहीं आया, इसको वो बोल रहा है सी स्टार, ठीक है। अब कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट कैसे किया? C star into change in yield square into 100, तो ये आ गया कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट 0.385 बाई चांस आया। भाई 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 प्लीज ये याद रखना पड़ेगा आपको सर, याद रखना कॉन्सेप्ट आपने करवाया है कि अच्छे से करवाया सर, ये फॉर्मूले का डेरिवेशन वो भी करवाया, वो भी करवाया, फिर लेक्चर में जाके देख लेना अगर याद ना आए तो। अब कहोगे सर डेरिवेशन करके बताओ, तो भाई माफ करना, मैं इसका लॉजिक ये बता सकता हूं कि ये क्या आया। सर बताओ क्या है? अगर यील्ड बढ़ता है 200 बेसिस पॉइंट से तो बताइए बॉन्ड का प्राइस क्या होगा आफ्टर कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट। प्लीज ये एग्जांपल इंपॉर्टेंट है, आफ्टर कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट। तो यार वैसे तो हम ये करते थे, बस इसमें प्लस कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट जो निकाला ना आपने वो यहां लिखना पड़ेगा। मॉडिफाइड ड्यूरेशन हमको मालूम है सर, ये बढ़ रहा है तो 200 माइनस का साइन नहीं लगाएंगे, बस लास्ट में 0.385 लिखेंगे तो 7.315 आ जाएगा। और फिर क्योंकि यहाँ माइनस आ गया है तो फिर इसमें यहाँ, यहाँ आंसर कितना जाएगा 963, और हमें वही तो चाहिए था 963।
अगर ये गिरेगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस बाद में हमको ये कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट, मतलब सर ये इफेक्ट जो निकाल रहे थे इसमें कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट प्लस कर देना बस, बाकी फिर आंसर आ जाएगा ग्यारह सौ तेईस। तो फाइनली क्या समझ में आया सर? कुछ नहीं, आप भी नहीं सकता, रिवीजन करना पड़ेगा सर, यहाँ मैं सब नहीं करवा सकता। एक बात समझ में आ गई कि सर देखो मॉडिफाइड ड्यूरेशन तक तो अच्छा खासा चले गए, भगवान ना करे अगर क्वेश्चन में कन्वेक्सिटी मांगेगा तो ये वाला फॉर्मूला आपको याद करना ही पड़ेगा। क्या था सर? चेंज इन प्राइस, दो प्राइस है पी टू और पी वन, मतलब एक बड़ा प्राइस एक छोटा प्राइस, माइनस पी जीरो मतलब जिस base price two P zero हो जाएगा, ठीक है, टू पी जीरो हो गया। नीचे तो कभी भी बेस प्राइस ही लिखते हैं, पी जीरो टू क्यों आया, एवरेज करना है वो मैंने करवाया था, और चेंज इन यील्ड तो आना ही आना है, यील्ड के चेंज होने से, अ, ड्यूरेशन पे क्या फर्क पड़ेगा, एक्चुअल में वो निकाल रहा हूं मैं, एक्चुअल में यही है ड्यूरेशन। अरे यार छोड़ो, मैं क्यों कॉन्सेप्ट करवा रहा हूँ, ठीक है सर। सी स्टार निकालेंगे, उसके बाद convexity adjustment, C star change in yield square into hundred, ये याद, ये रट्टा मारना पड़ेगा, इसमें मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, अच्छा क्वेश्चन है, पर इसको शायद मैंने नहीं करवाया होगा। नहीं सर करवाया है यहाँ पे। दस हज़ार है, साढ़े आठ परसेंट मतलब आठ सौ पचास, पाँच साल है, ten percent current market price, Macaulay duration, volatility, फिर कन्वेक्सिटी, वही किया है मैंने पहले। ये, ये काम हो गया तो सर करंट मार्केट प्राइस आ गया, वेट किया, वेट को ईयर से मल्टीप्लाई किया तो यह क्या आ गया ड्यूरेशन। अब ड्यूरेशन को divided by one plus Y T M किया तो क्या आ गया मॉडिफाइड ड्यूरेशन। अब बात है कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट, तो उसके लिए दो प्राइस चाहिए। अब आईसीएआई भाई साहब क्या करता है मालूम है, दस परसेंट है ना तो एक आठ परसेंट पर प्राइस निकाल लेता और एक दो परसेंट बारह परसेंट पे, तो हमको भी वैसे ही करना पड़ेगा। हमने एक बारह परसेंट पे प्राइस निकाला और एक आठ परसेंट पे प्राइस निकाला, और अब फॉर्मूला बनाएंगे किसका, कन्वेक्सिटी का, सी स्टार का। तो टू नहीं P two plus P one minus two P zero, okay sir. तो सर ये बड़ा प्राइस हो गया, ये छोटा प्राइस हो गया और ये पी जीरो हो गया, ये तो मालूम, और चेंज इन यील्ड तो, तो सर ये आ गया nine point nine eight zero, ये क्या है सी स्टार, और change in yield into hundred किया तो ये आ गया सर, ये क्या है कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट, ठीक है। और इसको फिर एडजस्ट कर लेना अगर बोलता क्वेश्चन तो, पर क्वेश्चन में कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट के विषय में नहीं बोला, ये मैंने एक्स्ट्रा करवा दिया था। मतलब सर मॉडिफाइड ड्यूरेशन को यूज करके ही निकालना है कि यस।
ओके, दोनों में से कोई एक क्वेश्चन, तो सर ये क्वेश्चन कट कर सकते हो कि कट कर दीजिए। ओके, तो बॉन्ड रिस्क क्यों पढ़ रहे थे, बॉन्ड रिस्क में क्या सीखा सर? बॉन्ड रिस्क में हमने एक बात ये सीखी हम्म कि हाँ बोलो, हमको ड्यूरेशन निकालना है टेबल से, ठीक है, और duration divided by one plus Y T M करेंगे तो मॉडिफाइड ड्यूरेशन आ जाएगा। यस, और 99% क्वेश्चन में मॉडिफाइड ड्यूरेशन की हेल्प से हमको ये बताना होता है कि एक्सपेक्टेड प्राइस क्या होगा, ठीक है। बीच में कन्वेक्सिटी आ गया, अगर बोलेगा क्वेश्चन तो हम कन्वेक्सिटी निकाल देंगे, अगर बोलेगा क्वेश्चन कि बॉन्ड का एक्सपेक्टेड प्राइस बताइए आफ्टर कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट, तो जो इफेक्ट बता रहे थे उसमें हम प्लस कर देंगे, ये भगवान, उसमें प्लस कर देंगे कन्वेक्सिटी एडजस्टमेंट, बात खत्म। बिल्कुल सही। पर सर यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, इस रिस्क को मैनेज किया जा सकता है और इसका नाम है bond portfolio management. Bond portfolio, इसमें दो होता है, एक होता है एक्टिव बॉन्ड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट और दूसरा होता है passive bond portfolio management. Active bond portfolio management का मतलब यील्ड के को देखते हुए आप बॉन्ड पोर्टफोलियो में, अ, प्लस माइनस कीजिए। सर ये आप खुद कीजिए, ये हमारे एग्जाम में नहीं आता है। हमारे एग्जाम में आता है पैसिव बॉन्ड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, जिसका नाम होता है इम्यूनाइजेशन थियरी। मैं आपको यही करवाने वाला सर। तो ये आपने पढ़ाया क्यों बेटे, ये पढ़ लोगे तो बहुत अच्छी बात है, बहुत काम की चीज़ है। ठीक है सर, तो मैं जो बात करूंगा वो किसकी बात करूंगा, मैं बात करूंगा पैसिव बॉन्ड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, जिसका नाम है इम्यूनाइजेशन थियरी। ठीक है सर, ये टॉपिक तो मुश्किल है। आपके आईसीएआई के AFM में 31 क्वेश्चन दे रखा है सिर्फ, और इतने आसान, उसमें ना कोई कन्वेक्सिटी है, इम्यूनाइजेशन का है एक क्वेश्चन, उसमें कोई मतलब यार विश्वास नहीं होता यार। अब जो AFM के मॉड्यूल से क्वेश्चन बना रहे वो बहुत अच्छी बात है, दिख रहा है अभी हमने कितना आगे पढ़ लिए, 2 घंटे से पढ़ रहे हैं, अभी तक हमको ये AFM के मॉड्यूल के कितने क्वेश्चन किए होंगे, बड़ी मुश्किल से 2-3। ओके, लेक्चर देना बंद, काम चलो। सर क्या, क्या होता है इम्यूनाइजेशन, वो मैं करवा रहा हूं। पहले क्या बॉन्ड ड्यूरेशन निकाल सकते हो? यस सर, ये निकाला 120 वेट और ये आ गया सर 4 साल। ये बॉन्ड ड्यूरेशन का मतलब क्या है सर? इसको डिवाइड करते हैं 1 प्लस वन, बेटे वो छोड़ो डिवाइड, ये बॉन्ड ड्यूरेशन का एक्चुअल में मतलब क्या है? बॉन्ड ड्यूरेशन का एक्चुअल में मतलब ये है कि देखो भाई सुनना ध्यान से, ये है आज, ये है पाँच साल, ठीक है। आपका वाईटीएम कितना है सर? वाईटीएम है फोर्टीन परसेंट, मतलब हमारी फोर्टी, इस बॉन्ड को खरीदने से फोर्टीन परसेंट की कमाई होगी। और कैसे कमाई होती है सर? बीच में जो कैश फ्लो आता है ना, उसको हम री इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, बीच में जो भी आता है री इन्वेस्टमेंट कर देते हैं। और हम ये एज्यूम करते हैं कि री इन्वेस्टमेंट कितने पे होगा, फोर्टीन परसेंट पे। दिक्कत है मालूम है क्या है? अगर मान लो दो साल बाद रेट कम हो गया और री इन्वेस्टमेंट का रेट, क्योंकि जो बीच में पैसा मिलेगा उसको जब री इन्वेस्टमेंट करने जाओगे तो रेट तो मार्केट में दस परसेंट हो गया, क्या करोगे फिर? आपका जो सोचना था कि हम फोर्टीन के परसेंट से री इन्वेस्टमेंट, फोर्टीन परसेंट के हिसाब से री इन्वेस्टमेंट करेंगे, वो तो फोर्टीन बचेगा नहीं, वो तो दस परसेंट है मार्केट में, कहाँ से कर दोगे? तो जो आप सोच रहे थे हमारी फोर्टीन परसेंट की कमाई होगी, वो तो नहीं होगी, ठीक। ओके सर, तो ये एक बहुत बड़ी समस्या। दूसरा, अगर सर रेट कम ज्यादा हो, दूसरा और एक इफेक्ट है, इसको बोलते हैं री इन्वेस्टमेंट इफेक्ट। दूसरा सर, दूसरा क्या हो सकता है? दूसरा ये हो सकता अगर मार्केट में रेट हो गया पंद्रह परसेंट, ठीक है, मार्केट में दस की जगह पंद्रह हो गया, सर अच्छा है ना, हमारा तो अनुमान था फोर्टीन के हिसाब से री इन्वेस्टमेंट होगा, लेकिन अब पंद्रह के हिसाब से री इन्वेस्टमेंट होगा, यस। लेकिन अगर आप फ्यूचर में बॉन्ड बेचने जाओगे ना, वो बिकेगा नहीं। It means risk है रेट के चेंज होने से बॉन्ड का प्राइस, क्योंकि मार्केट में पंद्रह हो गया तो आपका बॉन्ड कौन खरीदेगा फ्यूचर में? तो प्रॉब्लम क्या है, ये बीच में रेट चेंज होता है ना री इन्वेस्टमेंट, उसकी वजह से दो जगह फर्क पड़ता है। प्लीज, जो बीच में कैश फ्लो मिल रहा है उसको जब री इन्वेस्टमेंट करते हैं, री इन्वेस्टमेंट, तो उस पर फर्क पड़ेगा। दूसरा बॉन्ड के प्राइस पे भी फर्क पड़ेगा, यस। तो बॉन्ड ड्यूरेशन ये बताता है कि भैया मैच्योरिटी कितना है, बोले पाँच साल, मैच्योरिटी तो पूरा पाँच साल है, बोले आप चार साल तक होल्ड कीजिए और बीच में रेट कुछ भी क्यों ना हो जाए, कुछ भी क्यों ना हो जाए, मार्केट में री इन्वेस्टमेंट का रेट आठ परसेंट, चार परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट कुछ भी क्यों ना हो जाए, चिंता मत कीजिए, आपको फोर्टीन परसेंट की कमाई होगी ही होगी। That's it, this is bond duration. आगे कुछ मत पढ़ो, बस इतना ही है। बॉन्ड ड्यूरेशन का मतलब है रेट के चेंज होने से मेरी कमाई पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। This is bond duration, यही बॉन्ड ड्यूरेशन, यही समझाया था आपको। तो वाईटीएम का एजम्पशन क्या था सर? पहला री इन्वेस्टमेंट रेट एजम्पशन कि री इन्वेस्टमेंट किस रेट पे होगा, फोर्टीन परसेंट पे ही होगा। उस हिसाब से जब हमने रियलाइज्ड वाईटीएम निकाला तो फोर्टीन परसेंट ही आया। लेकिन री इन्वेस्टमेंट अगर किसी और रेट से होगा तो आप बर्बाद हो जाओगे। दूसरा कि हम मैच्योरिटी तक हेल्ड करेंगे, लेकिन ऐसा सच नहीं है, आप बीच में भी बेच सकते हो।
सपोज री इन्वेस्टमेंट अगर 13% हो जाए तो क्या होगा, वही मैंने यहाँ करके बताया। तो री इन्वेस्टमेंट अगर 13% हो जाए तो क्या होगा, तो फिर ये 15.04। सर उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से ये 13% पे री इन्वेस्टमेंट होगा, लेकिन जब यहाँ बॉन्ड प्राइस बेचने जाओगे ना, बॉन्ड प्राइस, तो इसको डिस्काउंटिंग करोगे और बॉन्ड का प्राइस ज़्यादा आएगा, बॉन्ड प्राइस बढ़ेगा। ये मैंने करवा चुका हूँ, इस पर टाइम बर्बाद नहीं करूँगा। सर मुद्दे की बात करो ना यार रिवीजन में, मुद्दे की बात यह है कि आखिर हमको बॉन्ड कितने पीरियड तक होल्ड करना है, तो बॉन्ड तक ताकि हमें 14% की कमाई हो जाएगी, और आंसर है 4 साल। ठीक, और यही मैंने यहाँ प्रूव करके दिखाया था कि आप रीइन्वेस्टमेंट रेट 13% भी लोगे तो आपकी कमाई 14% की हो जाएगी। ये सब पूछता नहीं है, ठीक है। ये मैं आपको एक्स्ट्रा, मतलब एक्स्ट्रा क्या, मैं आपको बहुत सारा नॉलेज तो मैंने कहा 3 टाइप के रिस्क होती है बॉन्ड्स रिस्क में। क्रेडिट रिस्क मतलब सामने वाली पार्टी डिफॉल्ट कर सकती है, उससे कैसे बचना, उससे बचना है, उससे थियरी आया हुआ डेरिवेटिव में डला हुआ क्रेडिट रिस्क पर, CDO, CDS theory, credit default swap. दूसरा री इन्वेस्टमेंट रेट रिस्क और तीसरा प्राइस रिस्क। ये दोनों डिस्कशन करना था, ये नहीं करना। तो फाइनली ड्यूरेशन क्या है सर? ड्यूरेशन का मतलब एक इम्यूनाइजेशन पीरियड है जो कितना निकला था हमारे एग्जांपल में, 4 साल। अगर इस पीरियड तक बॉन्ड हेल्ड करेंगे तो जो प्राइस रिस्क और री इन्वेस्टमेंट रिस्क है एक दूसरे को नलीफाई कर देगी। समझने की कोशिश करना नलीफाई कैसे कर रही है। रेट के कम होने से री इन्वेस्टमेंट तो कम रेट पे होगा, लेकिन रेट के कम होने से बॉन्ड का प्राइस बढ़ जाएगा, क्योंकि डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से होगा, 13% से, और पहले कितने परसेंट से होता था, 14 का। तो ये कम हो रहा है, यहाँ दुख है पर यहाँ खुशी हो रही है, आपस में नलीफाई हो जाता। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 AFM मॉड्यूल का TYK 27 5.39। बहुत कुछ पढ़ाना चाहता हूँ रिवीजन क्लास में, मजबूर हूँ, पढ़े। Yes sir. Mister A will need कितना रुपए, 1 लाख रुपए, कितने साल बाद, 2 साल बाद 1 लाख रुपए की जरूरत है। मतलब सर लाइबिलिटी है, हाँ।
मुझे दो साल बाद पैसे चाहिए, पैसे कहाँ से लाऊँगा? सर एक काम करो ना, अभी जमा करना स्टार्ट करते, चलो कहाँ जमा करूँ? बोले ठीक है बॉन्ड्स वॉन्ड्स ढूंढिए ना। हमने कहा ठीक। तो हमने कहा चलो यार आज कहीं जमा करें। तो हमने बॉन्ड्स ढूँढने की कोशिश किया, हमारे पास दो बॉन्ड्स दिखाई दिए, bond X bond Y. Bond X को आप एक साल के लिए ही होल्ड कर सकते हो, बॉन्ड एक्स को एक साल के लिए ही होल्ड कर सकते हो। भैया मुझे तो दो साल बाद पैसों की जरूरत है, एक साल तक होल्ड किया उसके बाद क्या करूँगा? तो बोले और एक बॉन्ड है, बॉन्ड वाई को आप चार साल के लिए होल्ड कर सकते, चार साल मैच्योरिटी पीरियड है। मैंने कहा सर सुन क्यों नहीं रहा, मुझे दो साल बाद पैसे चाहिए। बोले ये एक साल के लिए, मैंने कहा ये बॉन्ड खरीद के क्या करूँगा? बोले चार साल, भैया चार साल नहीं चाहिए मुझे, दो साल में बेचना है। बोले एक काम करो फिर। बोले हाँ क्या? बोले अब इसका सबसे पहले तो ड्यूरेशन निकालो, सबसे पहले ड्यूरेशन निकालो, देखते हैं अगर इसका ड्यूरेशन दो साल निकलता है, सुनना ध्यान से प्लीज, इसका अगर ड्यूरेशन दो साल निकल गया ना भाई, तो इस बॉन्ड को खरीद लो, बात खत्म करो। क्योंकि ड्यूरेशन का मतलब यार मेरी, मुझे एक लाख रुपए मिलना चाहिए भाई, बस दो साल में एक लाख रुपए। अगर इसका ड्यूरेशन दो साल निकला तो दो साल में बेच के बात खत्म हो जाएगी, फिर रेट कुछ भी क्यों ना हो मेरा काम हो जाएगा। तो पहले ड्यूरेशन निकालते, काश इसका ड्यूरेशन दो साल है, मेरा टारगेट क्या है, मेरी लायबिलिटी कितनी है, मुझे दो साल बाद पैसों की जरूरत है, तो मैं ऐसे बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करूँगा कि मुझे दो साल में, जिसका ड्यूरेशन कितना है, दो साल हो। चलो तो पहले बात करें ड्यूरेशन, क्या हमें एक बॉन्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए कि दोनों में इन्वेस्ट करना चाहिए? भाई दोनों में ही इन्वेस्ट करना पड़ेगा। ड्यूरेशन चेक करते हैं, पहले वाले का तो ड्यूरेशन एक साल है और दूसरे वाले का 3.562, तो दोनों में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। इसमें करेंगे तो एक साल है ड्यूरेशन, इसमें करोगे तो कम से कम 3.562 तक होल्ड करना पड़ेगा आपको। होल्ड क्यों? क्योंकि मैं रिस्क नहीं लेना चाहता। तो क्यों ना इसका वेटेड एवरेज कर दे। यस, टोटल ड्यूरेशन हमको कितना चाहिए? दो साल, वही मैंने काम किया। Duration of liability divided by duration of assets, इस तरह से किया तो वेट निकल गया। एक्स में कितना पैसा लगाना 0.61 और वाई में कितना पैसा लगाना 0.39। अगर इतना पैसा लगा देते हो तो फाइनली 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 एक लाख रुपए, फाइनली क्या होगा मेरा, मुझे दो साल में पैसे मिल जाएंगे, बात खत्म। ठीक है, अब सवाल है इन्वेस्टमेंट कितना कर, अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट मेरे पास कितना, एक लाख, उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला eighty two six hundred, eighty two six hundred, एक लाख रुपए है नहीं, एक लाख रुपए मुझे चाहिए दो साल बाद, उसका प्रेजेंट वैल्यू मैंने इन्वेस्टमेंट किया एटी टू सिक्स हंड्रेड और एटी टू सिक्स हंड्रेड का पॉइंट सिक्स वन इसमें पैसा लगाया और इसके बॉन्ड का प्राइस कितना है नौ सौ बहत्तर पॉइंट सेवन थ्री, तो मैंने फिफ्टी टू बॉन्ड्स इसके खरीद लिया। ऐसे ही बॉन्ड वाई में इतना पैसा लगेगा और इसका एक बॉन्ड का प्राइस है नौ सौ छत्तीस, तो इसके थर्टी फोर बॉन्ड्स खरीद लिया, बस बात खत्म। इतना ही पूछा था क्वेश्चन।
प्लीज़ इस क्वेश्चन को कर लेना, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है मेरी नज़रों में। मतलब सर इसको एलडीआर में डाल रहे हो कि यस एल, ओके। ये वाला क्वेश्चन प्लीज़ छोड़ दीजिए। क्यों सर? बहुत बड़ा क्वेश्चन, बहुत बड़ा क्वेश्चन है। बॉन्ड ए का ड्यूरेशन, पहले बॉन्ड बी का ड्यूरेशन, बॉन्ड सी का ड्यूरेशन निकालना पड़ेगा, फिर तीनों के बॉ-, तीनों बॉन्ड्स को आपको, हाँ हालाँकि इस पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकता है कि मेरा जो ड्यूरेशन ऑफ लायबिलिटी है और लायबिलिटी कितना है सर ड्यूरेशन, इसके लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए आप ये कर सकते हो, या फिर दूसरा भी क्वेश्चन ये भी कर लीजिए, चेक करो ड्यूरेशन ऑफ लायबिलिटी कितना है sir, duration of liability, duration of liability, duration of liability, check करो, चेक करो, चेक करो, छः साल, छः साल, और तीनों बॉन्ड्स का मैंने ड्यूरेशन निकाला, ये आया, ये आया और ये आया, और मुझे तीनों बॉन्ड्स में पैसा लगाना है। अब वो कह रहा है कि 45%, बेटे मैं काम की चीज़ पढ़ा रहा हूँ, 45% तो हम इसमें लगा देंगे, तो बताइए इसमें कितना लगा, इसमें कितना लगा कि टोटल वेटेड एवरेज कितना आ जाए, 6 ईयर्स आ जाए। तो बस यही मेन है इसमें, ये पूछ सकता है। तो मैंने यहाँ 6 ले लिया, इसमें 45 मालूम है, इसको वेट ऑफ बी, और इसको मैंने देखो 0.55 माइनस वेट ऑफ बी क्यों किया समझ में आ गया। 45 यहाँ लगा तो 55 ये दोनों मिलाकर, और उसके हिसाब से फिर वेट आ गया। तो ये पूछ सकता है बस इस क्वेश्चन में, बाकी कुछ नहीं, बाकी सब टाइम पास है, छोड़ सकते इसको। ये वाला 27 करने की जरूरत नहीं है। ऑप्शनली कन्वर्टिबल बॉन्ड्स अब नहीं पढ़ेंगे, बहुत हो गया, अब झेल के नहीं हो रहा। तो पार्ट 1 खत्म हुआ। आ, कल जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे ऑप्शनली कन्वर्टिबल बॉन्ड्स एक, दूसरा इक्विटी। मतलब सर कल कम ड्यूरेशन की क्लास रहेगी? हाँ जी, कल कम ड्यूरेशन की क्लास रहेगी, कल जल्दी से हो जाएगा, ठीक है। बनाकर देख लेना question. Thank you so much, बाकी कल मिलते हैं। कल ऑप्शनली कन्वर्टिबल बॉन्ड्स, इससे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है। मतलब सर कल कन्वर्टिबल बॉन्ड्स होगा, बॉन्ड्स, अ, कौन सा होगा, कॉलेबल बॉन्ड्स, पुटेबल बॉन्ड्स, मतलब बॉन्ड रिफंडिंग होगा, और equity valuation. Thank you so much, bye bye.